hello everyone, स्वागत है आप सभी के एक बार फिर the civil point institute Indore में। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। कंटिन्यू करेंगे अपने सोम की जो मैराथन क्लास है, ठीक है, जिसके अंदर आज हम सोम का पहला चैप्टर कवर करेंगे, ठीक है, सोम का चैप्टर नंबर फर्स्ट। देखिए, जो पहले अपन ने पढ़ाया हुआ था सोम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, वो भी ज़्यादा नहीं बना हुआ, लगभग लगभग अगर देखा जाए तो बीस घंटे के आसपास बना हुआ था, जिसमें पहला जो चैप्टर था केवल यही आठ घंटे का था, ठीक है। इसके अलावा जो सारे चैप्टर तो शॉर्ट शॉर्ट में ही पढ़ाए गए थे, जितना जरूरी उतना ही पढ़ाए गए थे, कहने का मतलब ये, ठीक है। तो अपन पहला चैप्टर जो इसको समाप्त कर देते हैं मैराथन क्लास में, बाकी लेक्चर आपको वही वाले में प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, उनको पढ़ लीजिए। उतना पढ़ना जरूरी है, उतना नहीं पढ़ेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे सोम के, ठीक है। और देखिए सोम का वेटेज तो ठीक है चार से पाँच नंबरों का है, लेकिन अगर ये समझ में नहीं आएगा तो आरसीसी समझ में नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि आरसीसी का वेटेज ठीक ठाक है, आठ नंबरों का है, ओके। तो अब चूंकि आरसीसी पूरी मैराथन में पढ़ानी है, क्योंकि आरसीसी बहुत ज़्यादा उसमें वेटेज है आरसीसी का, और साथ में आरसीसी जो है तो पुरानी वाली बहुत ज़्यादा डिटेल में है, तो पूरी मैराथन पे पढ़ानी है, ओके। सो इसके इसे समझने के लिए थोड़ा सा सोम डिटेल में पढ़ लीजिए, जो कि लगभग कितने घंटे का हो जाएगा, ये सब काट पीट के पंद्रह घंटे का हो जाएगा, तीन दिन में ऑलरेडी इसे कवर कर सकते हैं आप, ओके। तो सोम पढ़ लीजिए जैसे पढ़ा रहे हैं, और इतना जरूरी भी है तभी समझ में भी आएगी इसके कॉन्सेप्ट। बाकी जो आरसीसी ये पूरी मैराथन पे लेके आएंगे, मैं ही रिकॉर्ड करूँगा, इसका जस्ट अगला पार्ट होगा, मतलब अगला जो लेक्चर बनाऊंगा वो आरसीसी का ही होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सोम का पहला चैप्टर है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है पहला चैप्टर, ठीक है, एकदम बेसिक होता है, ओके। और इसके अंदर एक्चुअली क्या है, वो Video हम आपको पुरानी वाली भी दे देंगे, ठीक है, क्योंकि अगर वो देख लेते आप तो थोड़ा ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता, बट टाइम नहीं है, इस वजह से आपको मैराथन प्रोवाइड करनी पड़ रही, ठीक है। अदरवाइज पुराने अपन ने बहुत डिटेल में अच्छे से पढ़ाया था, ठीक है। खैर चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे एक से दो नंबर क्वेश्चन आपके इस चैप्टर से फिक्स होते हैं, एक से दो नंबर क्वेश्चन, जैसे अगर टोटल पाँच नंबर का वेटेज है तो दो एक से दो नंबर आपके पहले चैप्टर से ही पूछे जाएंगे, ठीक है, कन्फर्म है। तो देख लेते हैं जो जो टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है सारा अपन कवर कर लेंगे एक ही लेक्चर के अंदर, ओके। स्टार्ट करते हैं। पहला है आपका टॉपिक क्या, स्ट्रेस, ठीक है, एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा मैं, ओके। स्ट्रेस क्या होता है, internal resistance per unit area को बोलते हैं, ठीक है, यहाँ पर देख पढ़ सकते हैं इसको, internal resistance per unit area को अपन क्या बोलते हैं, स्ट्रेस कहते हैं। अब अगर फीलिंग चाहिए कि क्या होता है इंटरनल रेजिस्टेंस, दो मिनट बताऊंगा बस क्या होता है। जैसे मान लेता हूँ कि ये कोई स्ट्रक्चरल मेंबर है, स्ट्रक्चरल मेंबर मतलब कोई भी कुछ भी हो सकता है, बीम और कॉलम, और इनके ऊपर लोडिंग आ रही है। ये लोडिंग डायरेक्टली किस पे लगेगी, इसके छोटे छोटे पार्टिकल जिससे मिलकर के ये स्ट्रक्चरल मेंबर बना हुआ है, इन पार्टिकल्स पर ये लोडिंग लग रही होगी, ठीक है। अभी चूंकि हमने ये जो लोड लगाया ये तो एक्सटर्नल लोड है, लेकिन जब ये पार्टिकल पे लग रही होगी तो ये कन्वर्ट हो जाएगी इंटरनल लोडिंग पे, किस पे, इंटरनल लोडिंग पे, ठीक है। और जब हम भी किसी पार्टिकल पे लोडिंग लगाते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि भैया अगर किसी पे लोड लगाओगे तो उसके उसकी कुछ ना कुछ हर पार्टिकल की स्ट्रेंथ होती है, और वो स्ट्रेंथ के बेस पर उस पर उस लोड को रजिस्ट करता है। क्या करता है, रजिस्ट करता है या उसे रेजिस्टेंस ऑफर करता है। तो ये जो रेजिस्टेंस होता है इसी को अपन इंटरनल रेजिस्टेंस कहते हैं, ठीक। क्या कहते हैं अपन इसे, इंटरनल रेजिस्टेंस। और अगर अपन इसी को पर यूनिट एरिया से डिवाइड कर देते हैं तो इसको बोला जाता है क्या, स्ट्रेस। तो स्ट्रेस समझ में आ गया क्या होता है, पार्टिकल के द्वारा जो इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफर किया जाता है उसको अगर पर यूनिट एरिया से डिवाइड कर देते हैं तो ये आपके इंटरनल रेजिस्टेंस कहलाता है, ठीक है। इसकी बेसिकली दो यूनिट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो न्यूटन पर एम एम स्क्वायर जिसे अपन मेगा पास्कल कहते हैं, और एक होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर जिसे अपन पास्कल कहते हैं। इनके बीच एक रिलेशन इंपॉर्टेंट है, दस के घाते छः पास्कल बराबर होता है एक मेगा पास्कल, जो डायरेक्टली आपको याद रखना है, और दस के घाते तीन मेगा पास्कल बराबर होता है एक गीगा पास्कल, वन जी पी ए, ठीक है, एक गीगा पास्कल।
दो रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखने, ठीक है। ये हो गया आपके स्ट्रेस की कहानी। बात करते हैं स्ट्रेन की। स्ट्रेन क्या होता है? Change in length per change in length per unit length is called, the change in length per unit length is called as a strain और डायलेशन। इसको थोड़ा सा ऐसे समझते हैं, change in length per change in length with respect original length, ऐसे बोल देता हूँ। जैसे मान लेता हूँ लेट सप लेट सपोज मेरे पास कोई स्टील बार था, मैंने इस पर टेंशन लोड लगाया पी का, इसमें पहले लेंथ इसकी एल थी, जब मैंने इस पर लोड लगाया तो इसकी लेंथ थोड़ी बढ़ गई, मतलब एल प्लस डेल एल हो गई। तो ये पहले इसकी लेंथ एल थी, फिर मैं पी लोड लगाया इस पर, अब लेंथ बढ़कर कितनी हो गई, एल प्लस डेल एल हो गई। तो स्ट्रेन कितना आया, तो चेंज कितना हुआ लेंथ में, डेल एल हुआ ना भाई, पहले एल था अब del L plus del L है, मैंने डेल एल बढ़ गई लेंथ विथ रिस्पेक्ट टू किसके, ओरिजिनल लेंथ। ओरिजिनल कितनी थी, एल। तो ये जो होता है इसे अपन बोलते हैं स्ट्रेन, डिनोट करते हैं इसे एप्सिलॉन से। किससे, एप्सिलॉन से। अब अगर इसकी यूनिट पूछे तो देखो चेंज इन लेंथ भी किसमें दिखाएंगे अपन, मीटर के अंदर दिखाएंगे, और ओरिजिनल लेंथ भी किसमें दिखाएंगे, मीटर के अंदर, दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे। तो ये होता है आपका यूनिट लेस। क्या होता है आपका, यूनिट लेस। तो अगला क्वेश्चन बनेगा कि स्ट्रेन की यूनिट क्या है, तो बताएंगे यूनिट लेस होती है, इसकी कोई यूनिट नहीं होती है, ठीक है। एक बात आपको यहाँ पर और लिखी हो डायलेशन। देखो डायलेशन बेसिकली क्या होता है, change in volume with respect to original volume, ठीक है। तो हमने यहाँ पर क्या, चेंज इन लेंथ के करस्पॉन्डिंग, तो लेंथ अगर चेंज बता रहा हो तो स्ट्रेन बोलना, change in volume per unit per unit change in volume with respect to original volume बोले तो उसको डायलेशन बोलते हैं, ठीक है। यहाँ तक कहानी क्लियर है ना। आगे देखो ये ये दो चीज़ से इतने क्वेश्चन बनेंगे, एक तो यूनिट से बन सकते हैं क्वेश्चन, या तो आपका स्ट्रेन की यूनिट पूछ सकता है, ये दो क्वेश्चन बनते हैं अलग अलग एग्जाम पे। अगला पॉइंट है आपका क्या, stress strain curve in tension test. अब हम क्या करते हैं, माइल्ड स्टील को लेते हैं, ठीक है। जनरली माइल्ड स्टील क्यों ले रहे हैं अपन, क्योंकि उसी वही जनरली अपन यूज करते हैं ज़्यादातर Civil Engineering में, वो लेते हैं और उसका करते हैं डायरेक्ट टेंशन टेस्ट, ठीक है। टेंशन टेस्ट किसके अंदर करेंगे, यूटीएम के अंदर, यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन में। तो अपन क्या करते हैं, एक माइल्ड स्टील का टुकड़ा लेते हैं और उसको यूटीएम के जाके अंदर फंसा देते हैं, और फंसा करके इसको अपन टेंसाइल लोडिंग लगाते हैं, इसको खींचते हैं, ठीक है। पी लोडिंग लगा करके इसको, लोडिंग कैसी होती है, लोडिंग आपकी ग्रेजुअली होती है। ग्रेजुअली मतलब होता है धीरे धीरे इस पर लोड बढ़ाते हैं, ठीक है, धीरे धीरे लोड बढ़ाते हैं, अचानक लोडिंग नहीं लगाते हैं, ठीक है, ग्रेजुअल लोडिंग अपन लगाते हैं। तो हमको कुछ इस तरीके का कर्व मिलता है, जैसा आपके सामने एक कर्व बना हुआ है। ये कर्व बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके एक पॉइंट को समझना जरूरी है। इस कर्व बोलते हैं स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व। स्ट्रेस को दिखाते हैं वाई एक्सिस पर, स्ट्रेन दिखाते हैं अपन एक्स एक्सिस पर, ठीक है। अगर बात करें तो इसमें आपको कुछ कुछ पॉइंट दिख रहे होंगे, जैसे पहला पॉइंट आपका ए पॉइंट है, दूसरा बी है, तीसरा सी है, डी है, ई है, एफ है और जी पॉइंट, ठीक है। ए है, ये बी है, यहाँ पास आपको सी डैश दिख रहा है, ये वाला सी पॉइंट है, ये डी पॉइंट है, देन ई है और एफ है। इनके कुछ कुछ नाम है, जैसे ए पॉइंट को क्या बोलते हैं, ए पॉइंट को बोलते हैं अपन प्रोपोर्शनल लिमिट। प्रोपोर्शनल लिमिट का मतलब यह है कि यहाँ तक जो ये लाइन गई हुई है ये एकदम स्ट्रेट है, जो कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, टेन थीटा अगर अपन इसका निकालते हैं तो डायरेक्टली क्या होता है, ये प्रोपोर्शनल होता है। बेसिकली इसका जो स्लोप है कांस्टेंट स्लोप है, क्या है, कांस्टेंट है, ये लाइन तक एकदम सीधी लाइन, ठीक है। इसको बोलते हैं प्रोपोर्शनल लिमिट। क्वेश्चन कैसे बनेगा, क्वेश्चन ये बनता है कि हुक्स लॉ किस पॉइंट तक प्रपोज हुक्स लॉ किस पॉइंट तक वैलिड होता है, अभी हुक्स लॉ पढ़ाऊंगा तो पूछे किस पॉइंट तक, तो यही ए पॉइंट तक वैलिड होता है, डायरेक्टली याद रख लेना। क्वेश्चन पूछे कि हुक्स लॉ किस पॉइंट तक वैलिड है, ए पॉइंट तक, ए बोले तो प्रोपोर्शनल लिमिट तक, प्रोपोर्शनल लिमिट तक। ये भी इस पॉइंट को बोलते हैं इलास्टिक लिमिट। इलास्टिक लिमिट का मतलब ये है कि अगर आप ये बी पॉइंट तक लोडिंग लगा करके और लोडिंग छोड़ देते हैं, मतलब लोडिंग हटा लेते हैं, तो वापस जितना स्ट्रेन आया होगा वापस रीगेन हो जाएगा, आपको दिखाई नहीं देगा। ये बी पॉइंट कहलाता है, ठीक है, इसको बोलते हैं इलास्टिक पॉइंट। इसके बाद आता है C dash point. C dash होता है अपर यील्ड पॉइंट, मतलब यहाँ से अब यील्डिंग शुरू हो गई रियल में जो है तो आपको डिफॉर्मेशन उस स्टील के अंदर दिखने लग जाएगा, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट हो गई है। ये सी पॉइंट होता है लोअर यील्ड पॉइंट बोलते हैं, इसी के करस्पॉन्डिंग अपन उसकी यील्ड स्ट्रेंथ मानते हैं। जैसे अपन ने एफ वाई के केस में कितना पढ़ रखा है, माइल्ड स्टील के केस में 250, ये 250 इसकी यील्ड पॉइंट है, ये यील्ड स्ट्रेंथ होती है, मतलब यहाँ से आपको प्रॉपर यील्डिंग इसकी दिखने लग गई है। ये पॉइंट आपका लोअर यील्ड पॉइंट कहलाता है, जिसको अपन कभी कभी डी भी बोल देते हैं। जब ये डी होगा तो ऊपर वाला सी होगा, इसको सी डैश बोला इसलिए सी बोल रहे हैं, कुछ भी नाम हो नाम से मतलब नहीं, देखिए बस पॉइंट समझिए, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं अपन, सी बोलते हैं। सी क्या है, लोअर यील्ड पॉइंट होता है। हम जो इस ए, ए, हम जो करस्पॉन्डिंग इस यील्ड स्ट्रेंथ लेते हैं वो किसके करस्पॉन्डिंग लेते हैं, सी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग, मतलब नीचे वाले लोअर यील्ड पॉइंट के करस्पॉन्डिंग। क्यों? क्योंकि लोअर यील्ड पॉइंट पर जो है तो स्थायी है, देख रहे हैं सी और से डी लेकर के जो स्ट्रेस है स्थायी है, है ना। तो क्वेश्चन पूछेगा कि जो यील्ड स्ट्रेंथ आप लेते हैं किसके करस्पॉन्डिंग लेते हैं, तो सी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग लेते हैं, ठीक है। ये जो सी डी रीजन है ये क्या है आपका, ये आपका कहलाता है प्लास्टिक जोन। क्या कहलाता है आपका, प्लास्टिक जोन कहलाता है, ठीक है। ये जो डीई रीजन ये क्या कहलाता है, ये डीई रीजन कहलाता है स्ट्रेन हार्डनिंग जोन। क्या बोलते हैं अपने इसको, स्ट्रेन हार्डनिंग, हार्डनिंग जोन। और ये जो ई एफ, ई एफ क्या कहलाता है, ये नेकिंग जोन है। क्या है, नेकिंग जोन है, ठीक है। तो इन सभी के नाम आपको याद रखना है। एफ, ये जो ई एफ है नेकिंग जोन है, और एफ क्या कहलाता है, एफ आपका फ्रैक्चर पॉइंट, ठीक है, एफ आपका फ्रैक्चर पॉइंट है। तो इसकी कंप्लीट स्ट्रेंथ समझ गए, ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व होता है आपका, okay okay, stress strain curve होता है। सबसे ज़्यादा स्ट्रेस आपको कहाँ मिलता है, E F D E region पे। ई एफ रीजन पर नेक बनने लग जाते हैं फाइनली। अब टूटने वाला, जब भी कोई मटेरियल टूटता है, खैर खासकर जो डक्टाइल मटेरियल जैसे आपका स्टील वगैरह, तो कैसे होते हैं, टूटने से पहले कुछ ऐसी आकृति बन जाती है इसकी, यू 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 बन जाती है, ठीक है, यू, एक मिनट जस्ट सेकंड, यू यू ऐसे। तो ये, ये क्या है आपका नेक है ना, फिर फाइनली यहाँ से जाकर कैसे फेलियर हो जाएगा, ठीक है, ये नेक ऐसे बन जाता है। तो इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, ये, ये नेकिंग जोन होता है, ये जनरली ई एफ जोन पर बनता है, ठीक है। अब एक, एक क्वेश्चन और इससे पूछा जा सकता है, वो ये होता है कि जो यील्ड पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन कितना होता है, यील्ड पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन, तो यहाँ पे याद रख लीजिएगा जीरो पॉइंट वन एट पर, वन टू परसेंट होता है, ठीक, कितना होता है, zero point one two percent, zero point one two percent, zero point one two percent होता है। किस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग, ये डी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग, ठीक है, सॉरी डी है या सी बोलूँ, सी है यहाँ पर, सी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन कितना होता है, zero point one two percent, ठीक है। डी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, डी पॉइंट के corresponding zero point one eight percent होता है। एफ पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन बोले तो दस से बीस परसेंट होता है, दस से पंद्रह बोल सकते हैं, दस से पंद्रह परसेंट होता है, ठीक है, दस से पंद्रह परसेंट होता है। किसके करस्पॉन्डिंग, ई नहीं है जो कि एफ है, एफ पॉइंट ई पॉइंट के करस्पॉन्डिंग, मतलब जो अल्टीमेट पॉइंट बोलते हैं इसको, अल्टीमेट स्ट्रेस मिलता है इस ई पॉइंट के करस्पॉन्डिंग। यहाँ पर होता है 10 से 15%, ठीक है। और एफ पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो फाइलियर फेलियर पॉइंट है, यहाँ पर फेलियर होते होते 20 से 30% तक स्ट्रेन माइल्ड स्टील के अंदर आपको देखने को मिलता है। तो इतना डाटा आपको स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में याद रखना है, जो कि मोर देन सफिशिएंट, इससे इससे क्वेश्चन बाहर नहीं जाएंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इसका याद रख लीजिएगा। आगे चलते हैं। तो अब इसमें वही डाटा जो मैंने आपको समझाया है, सारी चीज़ें कहानी इसके अंदर लिखी हुई है, इसको आप डायरेक्टली याद रखिएगा, कोई ठीक है, वही सारी चीज़ें इसके अंदर लिखी गई है, ठीक है, जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया है। ओके, ठीक है, आगे देखिए अगला क्या है आपको, अगला दिया हुआ आप क्या, stress strain curve for other material, ठीक है। अभी तो हमने किसका पढ़ा, माइल्ड स्टील का, जिसके अंदर आपको सारे पॉइंट गिवन थे, मतलब आपको पता चल गया था कि अच्छा यील्डिंग यहाँ से स्टार्ट हो रही, प्रोपोर्शनल लिमिट ये है, बी इलास्टिक ये है, सब पता चल गया वहाँ पे, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं जिनका कुछ डिफाइंड नहीं होता है, ठीक है, जिनका यील्ड पॉइंट डिफाइंड नहीं होता है। जैसे आप इसके अंदर देखेंगे, आप कास्ट आयरन देख लीजिए, कास्ट आयरन तो यहीं तक जाकर फेल हो गया, ये पूरा माइल्ड स्टील का देखिए पूरा प्रॉपर बना हुआ है। एल्यूमिनियम का देखिए, एल्यूमिनियम का कैसे गया, ये पूरा ऐसे गया, यहाँ पे कहीं पे नहीं पता चल रहा है कैसे होता है। तो कुछ ऐसे मटेरियल होते हैं जिनके अंदर हमको यील्ड पॉइंट स्पेसिफिक पता नहीं होता है, तो उनका हम यील्ड पॉइंट कैसे निकालते हैं, हम जो उनका, क्योंकि हमको यील्ड पॉइंट चाहिए होगा। आप पूछ सकते हैं सर क्यों चाहिए यील्ड पॉइंट, हम क्योंकि किसी मटेरियल की स्ट्रेंथ उसकी यील्ड स्ट्रेंथ से लेते हैं ना भाई, हमको अगर एल्यूमिनियम कहीं यूज करना तो हम कैसे पता करेंगे कि उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, है ना, कि अपन वो यूज कर रहे हैं तो भाई स्ट्रेंथ नाप ओके करेंगे ना, इतना स्ट्रेंथ का एल्यूमिनियम लगा दिया तो इतनी लोडिंग आएगा तो सह लेगा, है ना, तो अपने को कैसे पता चलेगा, तो अपन यील्ड स्ट्रेंथ के करस्पॉन्डिंग लेते हैं। और ये यील्ड स्ट्रेंथ पता कैसे चलती है, इसमें तो दिया ही नहीं हुआ, माइल्ड स्ट्रेंथ में पता था, तो अपन निकालते हैं यहाँ पे एक ऑफसेट मेथड। कौन सा method, offset method. Offset method से यूज करके हम इसका यील्ड पॉइंट फाइंड करते हैं, ये भी चीज याद रखनी है आपको, ठीक है, ऑफसेट मेथड अपन लगाते हैं। ओके, आगे चलते हैं, अगला पॉइंट है आपका यहाँ पे, ठीक है, डक्टिलिटी प्रॉपर्टी ऑफ डिफॉर्मेशन। आगे चलते हैं डक्टिलिटी वाला, ठीक, वही सारी कहानी इसके अंदर लिखी हुई है, जितना इंपॉर्टेंट मैं बताता जाता हूँ, बाकी आप पढ़ लेना इसको। बाकी देखिए डक्टिलिटी क्या होती है, देखो ductility is that property of material which due to a metal piece can be drawn into wire of thin section under tensioning effect. कहने का मतलब डक्टिलिटी एक प्रॉपर्टी मटेरियल की जिसके कारण हम मटेरियल को थिन वायर्स के रूप में, ठीक है, थिन वायर मतलब पतले वायर के रूप में खींचकर बना सकते हैं, उसके सेक्शन को इतना पतला खींच सकते हैं, ठीक है, कि वो वायर के रूप में कन्वर्ट हो जाए। तो ये जो गुण होता है डक्टिलिटी कहलाती है, ठीक है। तो मतलब आपने जितने वायर देख रखे हैं वो वायर बनते किस गुण के कारण मटेरियल के, उसको बोलते हैं डक्टिलिटी, ठीक है। या इसको मैं दूसरी भाषा में बोलना चाहूँ तो large deformation take place before failure, ठीक है, large deformation take place before failure, इसको भी अपन डक्टिलिटी ही बोलते हैं। अगर ऐसा कुछ स्टेटमेंट है तो भी डक्टिलिटी है, अगर कुछ दूसरा वाला पॉइंट लिखा है तो भी है। एक तीसरा पॉइंट पहचानने का तरीका भी होता है कि अगर किसी मटेरियल के अंदर जो स्ट्रेन आ रहा है वो पाँच परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक, मटेरियल के अंदर जो मतलब डिफॉर्मेशन आ रहा है अगर पाँच परसेंट से ज़्यादा है तो भी अपन उस गुण को क्या बोलते हैं, डक्टिलिटी बोल देते हैं, ठीक है। उसके अंदर जो क्वालिटी डक्टिलिटी कहलाती है। एग्जाम्पल के रूप में अगर पूछे तो आप देख लीजिए यहाँ पास क्या लिखा है, गोल्ड दिया हुआ है या कि आपको लेड दिया हुआ है, ठीक है, गोल्ड या लेड दिया हुआ है। अगला पॉइंट देखिए क्या है, ब्रिटलनेस, ठीक है। अगला क्या है आपका, ब्रिटलनेस। ब्रिटलनेस क्या कहलाती है? ब्रिटलनेस जिसके अंदर लैक ऑफ डक्टिलिटी, जैसे ब्रिटलनेस और डक्टिलिटी दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, ठीक है, दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, बात आप याद रखिएगा। ओके, तो जैसे बात करता हूं मैं, अगर किसी के अंदर डक्टिलिटी की कमी है तो उसको क्या बोलते हैं, वो मटेरियल आपका ब्रिटल है, मतलब उसके अंदर जो स्ट्रेन आ रहा है वो पाँच परसेंट से कम है, ठीक है, जो मतलब आप लोडिंग के दौरान जो फैल रहा है मटेरियल वो पाँच परसेंट से कम होता है, ठीक है, वो पाँच परसेंट से आपका कम होता है, उसके अंदर जो इलास्टिक स्ट्रेन आ रहा है वो पाँच परसेंट से कम है, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो ऐसे मटेरियल को अपन क्या बोलते हैं, ब्रिटल मटेरियल है। ओके, और क्या लिखा है, such metals don't show necking before fracture, ठीक है, फ्रैक्चर से पहले नेकिंग जोन शो नहीं करते हैं, अचानक जनरली टूट जाते हैं। अब आप अब खुद देखो ना, शीशा है, मान लो लेट सपोज क्या है, ग्लास है, ठीक है, क्या है, ग्लास, अब इस पर आप लोड लगाओ तो ये फैलेगा, ये आपको टाइम देगा भाई। डक्टाइल मटेरियल में ए बी सी डी ये जो आपको पॉइंट मिल रहे हैं, थोड़ा सा फैल रहा है, उसके अंदर प्लास्टिक रीजन भी है, है ना, नेकिंग जोन भी मिल रहा है आपको, स्ट्रेन हार्डनिंग जोन भी मिल रहा है, इसके अंदर कुछ ऐसा होगा नहीं होगा, फट से अलग हो जाएगा टूट करके, ठीक है। ऐसे होता है आपका दिल भी ऐसे ही है, तुरंत टूट जाता है, ऐसे लोडिंग लगी इधर साइड लगी, ये क्या हो गया, तुरंत टूट गया। तो ये क्या होते हैं, सारे ब्रिटल मटेरियल हैं आपके, ठीक है, सभी क्या है आपके ब्रिटल मटेरियल हैं। ओके, तो बट ये क्या होते हैं, ये जो होते हैं टेंशन में वीक होते हैं, जनरली आप इसमें टेंसाइल लोडिंग लगाएंगे तो वीक होते हैं, लेकिन ब्रिटल मटेरियल किसमें मतलब स्ट्रांग होते हैं, कंप्रेशन के केस में ये स्ट्रांग होते हैं। जैसे आपका कंक्रीट भी एक प्रकार का कैसा है, कंक्रीट भी एक प्रकार का ब्रिटल मटेरियल है जो इसका अपन यूज करते हैं, आरसीसी में पढ़ाएंगे कि इसका यूज जनरली अपन कंप्रेशन के लिए यूज करते हैं। टेंसाइल स्ट्रेंथ इसके अपन जीरो मान लेते हैं, कुछ होती है लेकिन अब इसको जीरो मान लेते हैं कि इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या है, जीरो, क्योंकि सिंपल मटेरियल ब्रिटल मटेरियल है और ब्रिटल मटेरियल में वीक होता है टेंशन पे, ठीक। तो याद रखना ये चीज। जैसे example cast iron, H Y S D, ठीक है, आपका कंक्रीट हो गया, वुड, ग्लास, रबर, ये सारे क्या आपके एग्जाम्पल हैं ब्रिटल मटेरियल के, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, एक पॉइंट और यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, इनको देख लेना थोड़ा सा। आ, देखना यहाँ पे दिया हुआ है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दी हुई सभी के रिस्पेक्ट में, इनको डायरेक्टली वैल्यू ये इंपॉर्टेंट याद रख लेना कि कास्ट आयरन की मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी स्टील की तुलना में कितने गुना होती है, एल्यूमिनियम की कितने गुना होती है, कंक्रीट की कितने गुना और वुड की कितने गुना है, सारी वैल्यू इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं, मेलिएबिलिटी। मेलिएबिलिटी क्या कहलाती है? It is the property of metal due to which a metal can be drawn into a thin sheet of negligible section by pressing, forging, forging through the compression process. कहने का मतलब एक जिसको हम एक पतली सीट के रूप में कवर कर सकें, हिंदी में इसको बोलते हैं इस गुण को आघात वर्धनीयता। हिंदी में क्या बोलते हैं, आघात वर्धनीयता। आपने पढ़ा होगा आई थिंक, अगर आप हिंदी मीडियम से, आघात वर्धनीयता बोलते हैं, ठीक है। ये क्या कहलाते हैं, एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है मेटल जिसको अपन किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको पतले सीट के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। प्रेशर लगा करके उसको अपन सीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऐसी प्रॉपर्टी को अपन क्या बोलते हैं, मेलियाबिलिटी कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको अपन, मेलियाबिलिटी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं भाई, मेलियाबिलिटी कहलाती है, ठीक है, ओके, ठीक है, मेलियाबिलिटी कहलाती है। आगे चले, अगला है आपका इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी कौन सी प्रॉपर्टी है? देखो इलास्टिसिटी ऐसी प्रॉपर्टी है, जैसे मैंने बताया ना आपको कि अगर आप मान लो किसी मटेरियल के अंदर, जैसे आप किसकी बात कर रहे थे, जैसे अपन बात कर रहे थे stress strain curve of mild steel की, तो यहाँ पर अपन ने देखा कि एक तो ई पॉइंट था और दूसरा बी पॉइंट था, था ना यहाँ पे बी पॉइंट। अब बी पॉइंट तक क्या था कि अगर अपन लोडिंग लगा के हटा देते हैं तो वापस जो है तो वो अपनी जो पुरानी शेप है उसको रिगेन कर लेता है, मतलब वापस जो है तो जितना भी स्ट्रेन उसके अंदर आया है, अगर बी पॉइंट तक हम लोडिंग लगा करके छोड़ देते हैं तो वापस वो रिगेन हो जाता है, मतलब उसके अंदर आपको कुछ भी स्ट्रेन अपनी आंखों से दिखाई नहीं देगा, समझ रहे हैं ना। जो भी स्ट्रेन आया होगा वो इंटरनल मॉलिक्यूलर लेवल पर आया है और वापस वो रिगेन हो जाएगा। ये किस प्रॉपर्टी कारण रिगेन हो पाया, उसी प्रॉपर्टी को अपन इलास्टिसिटी बोलते हैं। तो property of material due to which original dimension will be recovered after loading within elastic limit. अगर आप आ, मतलब लोडिंग लगा करके हटा देते हो किसके अंदर, इलास्टिक लिमिट के अंदर। इलास्टिक लिमिट क्या है आपका बी पॉइंट है, यहाँ से अगर हटा देते हो तो जो भी स्ट्रेस आया होगा वो क्या हो जाएगा आपका, रिकवर्ड हो जाएगा। जो स्ट्रेन आया होगा सॉरी वो क्या हो जाएगा, रिकवर्ड हो जाएगा, वापस जो है तो रिकवर हो जाएगा। इस प्रॉपर्टी क्या बोलते हैं अपन, इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं इलास्टिसिटी, ठीक है। इलास्टिसिटी समझ में आ गई, ओके, ठीक है। लोडिंग हटाने के बाद अगर आप लोडिंग हटा देते हो तो जो है तो लोडिंग के बाद जितने भी इसमें स्ट्रेन आया तो क्या हो जाएगा, रिकवर्ड हो जाएगा। इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, इलास्टिसिटी बोलते हैं। Most of the metal represent the loading unloading curve within elastic limit, ठीक है। तो ये किसके अंदर होता है, इलास्टिक लिमिट के अंदर। ऐसा नहीं कि आप खींच कर कितना भी खींच दो फिर उसको छोड़ दो, ऐसा नहीं। कहाँ तक होगा, केवल बी पॉइंट तक। बी मतलब अगर मैं इस particular stress strain curve mild steel की बात कर रहा हूँ तो इसमें बी पॉइंट तक होगा, बाकी अगर ओवरऑल का सबका अलग अलग होगा, ठीक है। तो कहाँ तक पॉइंट याद रखना है, इलास्टिक पॉइंट तक। कहाँ तक, इलास्टिक पॉइंट तक। जैसे आप रबर के केस में देखो, चूंकि रबर एक इलास्टिक मटेरियल नहीं है, ठीक है, एज कंपेयर टू स्टील कम इलास्टिक है, ठीक है। तो उस केस में आप देखोगे जैसे आप इसमें लोडिंग लगाते हो और छोड़ देते हो, ठीक है, तो ये वापस उसी मार्ग से नहीं आता, आपको कुछ कुछ स्ट्रेन देखने को मिलता है। देखो यहाँ पे क्या हो गया, ये कुछ अलग मार्ग से लौटता है वापस, ठीक है, कुछ कुछ देख रहे हो, कुछ अलग मार्ग से लौटता है, ठीक है। इसको एक अलग नाम ही बोलते हैं, क्या बोलते हैं, जैसे elastic rubber does not represent same loading and unloading curve within elastic limit even though the entire strain released on loading, such as phenomenon is called high, क्या बोलते हैं इसको, हाइस्टेरिसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाइस्टेरिसिस। जैसे क्या होता है ना, जैसे भाई ये लोडिंग गई तो इस इस वाले कर्व से गई थी लोडिंग, लेकिन लौटी ये वाले से, मतलब ये सेम नहीं होता बेसिकली किसका, रबर के केस में, ठीक है। तो इस फेनोमेनन क्या बोलते हैं अपन, हाइस्टेरिसिस। ये एक याद रख लेना, क्वेश्चन तो कभी नहीं बना, कभी पूछ ले तो बता देना, ठीक है। बस अगला पर क्या है आपका प्रूफ स्ट्रेस, ठीक है। बाकी वो सारी चीजें यहाँ पे लिखनी पढ़ते रहना जो भी थ्योरी है। प्रूफ स्ट्रेस क्या होता है आपका, देखो प्रूफ स्ट्रेस क्या होता है, जैसे मान लेते तो मैंने आपको बताया कि यार कुछ ऐसे मटेरियल जिसके अंदर आपको यील्ड स्ट्रेंथ डिफाइंड नहीं है, ठीक है, कुछ ऐसे हैं जिसके अंदर यील्ड पॉइंट डिफाइंड नहीं है, तो उसका कैसे निकालेंगे, तो हम लोग निकालते हैं कैसे, वो हम लोग निकालते हैं बाई ऑफसेट मेथड। जैसे अपन एल्यूमिनियम के यहाँ पे निकाला है, ऑफसेट कुछ नहीं करते, जैसे एक पूरा कर्व ग्रुप में मिलता है, इसके बगल में ऐसे सटा के ऐसे एक टेंजेंट डालते हैं, ठीक है, और 0.2 परसेंट स्ट्रेन पर, 0.2% स्ट्रेन पर एक इसके परपेंडिकुलर अपन क्या डालते हैं, टेंजेंट इसके परपेंडिकुलर अपन क्या करते हैं, टेंजेंट डालते हैं, ठीक है। इसके पर, पर इस जो टेंजेंट के पैरेलल एक लाइन ऐसे ड्रॉ करते हैं 0.2 स्ट्रेन पर, और जहां पर एक कट करती है वहीं पर अपन मान लेते हैं इसका क्या है, यील्ड स्ट्रेंथ है। क्या है उसकी यील्ड स्ट्रेंथ, वहीं पर कहलाएगी। तो इस तरीके से कुछ इसका ऑफसेट मेथड होता है। ओके, तो ये ऑफसेट मेथड आपको 0.2% स्ट्रेन पर देखने को मिलता है, वहां से अपन डालते हैं, क्वेश्चन ये बनता है 0.2% स्ट्रेन, याद रख लेना ये वैल्यू। और क्या याद रखना है इसके अंदर, इस केस में जो यहाँ पर अपन ने सिग्मा वाई निकाला है ये इसका प्रूफ स्ट्रेस कहलाएगा। क्या कहलाएगा, प्रूफ स्ट्रेस कहलाएगा, ठीक है। तो अपन अगर ऑफसेट मेथड कोई चीज फाइंड करें तो आपका क्या कहलाता है, प्रूफ स्ट्रेस कहलाता है, ठीक है। जिसका ऐसे मटेरियल में यील्ड स्ट्रेस जिनकी yield strength yield point defined ना हो, उनके स्ट्रेस क्या कहलाते हैं, उनके यील्ड स्ट्रेस प्रूफ स्ट्रेस कहलाते हैं। कहानी क्लियर है, इतना ही समझना था बस, हो गया, आगे चलते हैं, ठीक है। अगला क्या आपका प्रूफ रेजिलेंस। प्रूफ रेजिलेंस क्या होता है, elastic strain energy per unit volume which is related on unloading from proof point. कहने का मतलब ये कि अगर जैसे इसमें जो प्रूफ पॉइंट आपको दिया हुआ है, अगर ऊपर ही देख लेते हैं, चलिए यहाँ पास आपको प्रूफ पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पास प्रूफ पॉइंट दिया हुआ है, यहाँ तक लोडिंग के दौरान जैसे आप लो, लोड लगा रहे हो तो भी इसके अंदर स्ट्रेस स्ट्रेन कर मिल रहा है। अब आपने लोडिंग लगाई इस प्रूफ पॉइंट तक, ये जो प्रूफ पॉइंट दिया हो ना, ये प्रूफ पॉइंट तक आपने लोडिंग लगाई, पीपी मतलब प्रूफ पॉइंट, प्रूफ पॉइंट तक लोडिंग लगाई, तो लोडिंग के दौरान जब आप लोडिंग लगा रहे हो तो उसके अंदर कुछ एनर्जी की मात्रा स्टोर होगी। सीधी सी बात में जब आप लोडिंग लगा रहे हो तो उसके अंदर कुछ डिफॉर्मेशन आ रहा है, उसके कारण कुछ एनर्जी उसके अंदर स्टोर हो रही है, और जब आप लोडिंग हटाओगे तो एनर्जी वापस रिकवर्ड हो जाएगी, वापस रिलीज हो जाएगी। इसी एनर्जी को बोलते हैं प्रूफ रेजिलेंस। ये अमाउंट ऑफ एनर्जी क्या कहलाती है, प्रूफ रेजिलेंस, ठीक है। Elastic strain energy per unit volume which is released unloading from proof point. अगर आप किसी मटेरियल में लोडिंग लगा रहे हो तो जो एनर्जी की मात्रा आफ्टर अनलोडिंग रिलीज होगी, ठीक है भाई, लोडिंग लगा रहे हो तो एनर्जी की मात्रा स्टोर हो रही, अब आप स्टोर हो रही तो हमको थोड़ी पता चल रही कितनी स्टोर हुई, जब रिलीज होगी तब पता चले अच्छा इतनी एनर्जी निकली, ठीक है। तो वही जो एनर्जी की मात्रा होती है क्या कहलाती है आपकी, प्रूफ रेजिलेंस कहलाती है, ठीक है। तो याद रख लेना है, अनलोडिंग, अनलोडिंग के दौरान, ठीक है, या लोडिंग के दौरान कहाँ तक, किस पॉइंट तक, प्रूफ पॉइंट तक जितनी एनर्जी स्टोर्ड होती है, अनलोडिंग के बाद वो एनर्जी सारी रिकवर्ड हो जाती है या रिलीज हो जाती है, जिसे अपन क्या बोलते हैं, प्रूफ रेजिलियंस बोलते हैं, ठीक है। Amount of energy which is stored in within proof point, ठीक है, ड्यूरिंग लोडिंग, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं अपन, प्रूफ रेजिलेंस बोलते हैं। यहाँ तक कहानी क्लियर है। अगला पॉइंट है आपका रेजिलेंस। देखो प्रूफ रेजिलेंस और रेजिलेंस थोड़ा सा अंतर है। रेजिलेंस क्या होता है, रेजिलेंस आपको देखने को मिलेगा किसके अंदर, लोड डिफॉर्मेशन कर्व के अंदर, ठीक है, किसके अंदर देखने को मिलेगा, लोड डिफॉर्मेशन कर्व के अंदर। तो इसका अगर मैं एक सिंपल सा डेफिनेशन बता देता हूं आपको, resilience is basically property of material, ठीक है, due to that absorb energy when is when it is in deformed elastically, ठीक है। क्या होता है ये, इसका अगर डेफिनेशन लिख देता हूँ यहाँ पे मैं, ठीक है, एब्जॉर्ब एनर्जी, एब्जॉर्ब, ठीक है, Absorb energy when it's deform elastically, when it's deform elastically, ठीक है। अगर अपन किसी मटेरियल को इलास्टिकली, इलास्टिकली मतलब समझते हो इलास्टिक लिमिट के अंदर डिफॉर्म करवाते हैं, ठीक है। जैसे मान लो लेट सपोज अपन किसको ले रहे हैं, माइल्ड स्टील का एग्जांपल ले रहे हैं, तो माइल्ड स्टील का अपन ने कैसे बनाया, यू यू एंड यू, ठीक है। ये आपका माइल्ड स्टील का कर्व है। अब इसमें इलास्टिक पॉइंट कहाँ पर है, इसमें इलास्टिक पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है ए के बाद बी में, तो बी आपके इलास्टिक पॉइंट है। अगर किसी मटेरियल को हम बी पॉइंट तक ही डिफॉर्म करवा रहे हैं, इतना लोड लगाने को उसके अंदर जो डिफॉर्मेशन आ रहा है वो बी पॉइंट तक आ रहा है, लेकिन डिफॉर्मेशन तो आ रहा है, तो डिफॉर्मेशन कारण कुछ एनर्जी की मात्रा स्टोर हो जाएगी उसके अंदर, तो जो एनर्जी की मात्रा स्टोर हो रही है उसी को अपन क्या बोलते हैं, रेजिलेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रेजिलेंस बोलते हैं। एक दूसरा डिफॉर्मेशन ये होता है, दूसरा डेफिनेशन ये होती है कि Uh, क्या दिखा है, resilience of any metal represent of total elastic strain energy. देख रहे हैं इलास्टिक की बात कर रहे हैं, ठीक है, elastic strain energy which can be released after unloading, it is equal to area under load deformation curve within elastic limit, ठीक है। इसको दूसरा डिफॉर्मेशन डेफिनेशन ऐसा भी होता है कि area under load deformation curve within elastic limit, elastic limit के अंदर लोड डिफॉर्मेशन कर्व का जो एरिया होता है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, लेट सपोज ये कहीं कोई मेटल है जिसमें अपन ने इधर साइड लोड लगा रखा है, इधर डिफॉर्मेशन आ रहा है और ये इलास्टिक पॉइंट है, तो इसके बीच में जो इसका ये वाला एरिया है ये क्या कहलाएगा आपका, ये जो एरिया कहलाएगा इसे कहते हैं अपन रेजिलेंस। तो area under load deformation curve within elastic limit भी रेजिलेंस कहलाता है। दूसरा amount of energy which is stored within elastic limit भी ये रेजिलेंस कहलाता है, ठीक है। दोनों चीजें सेम है, याद रख लेना रेजिलेंस क्या चीज होती है। अब एक फार्मूला और पूछता है, आगे बता देता हूँ इसको, चलिए, ठीक है। एक यहाँ पे क्या है, if loading is done beyond elastic limit and then unloading then energy released is called hyperplastic strain energy. जैसे मान लो लेट सपोज आपने क्या किया, आपने लोडिंग बी तक नहीं करी, आपने इलास्टिक लिमिट के बियॉन्ड मतलब बाहर सी डी जो इधर ई है ना यहाँ तक लोडिंग लगा दी, फिर आप छोड़ रहे हो, तो भी कुछ ना कुछ तो एनर्जी भाई स्टोर हो रही है। इसके बाद जब आप लोडिंग हटाओगे तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी। तो वो जो एनर्जी कहलाती है, वो जो स्ट्रेन एनर्जी कहलाती है, वो कहलाती है हाइपर प्लास्टिक स्ट्रेन एनर्जी। तो क्वेश्चन पूछ ले अगर कि इफ लोडिंग, ठीक है, if loading is done beyond elastic limit, ठीक है, बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट, देन जो रिलीज एनर्जी क्या कहलाएगी, हाइपर प्लास्टिक स्ट्रेन एनर्जी। तो ये बात भी आपको याद रखनी इंपॉर्टेंट है। अगले पे चलते हैं अपना मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस, ठीक है। अगला क्या है, मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस। ये सिंपल होता है, इसे क्या बोलते हैं अपन, एरिया अंडर, ठीक है, एरिया अंडर, ठीक है, ये क्या होता है आपका बेसिकली, ठीक है, area under stress strain curve within elastic limit. क्या होता है ये, area under stress strain curve, area under stress, ठीक है, stress strain curve, area under stress strain curve within elastic limit, within इलास्टिक लिमिट, ठीक है, विद इन इलास्टिक लिमिट। तो इलास्टिक लिमिट कौन सा है आपका, ये वाला पॉइंट कहलाता है बी पॉइंट। तो इसके अंदर जो एरिया, ये वाला एरिया कंप्लीट, ये एरिया क्या कहलाता है आपका, ये एरिया कहलाता है मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस। अब इसका फार्मूला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको डायरेक्टली याद रखना है। इसका एरिया कैसे निकालेंगे भाई, एक प्रकार का ट्रायंगल है, ट्रायंगल के एरिया क्या होता है, one upon two base into height. अब बेस क्या है इसका, बेस तो इसका क्या है, एप्सिलॉन वाई लिखा हो ना यहाँ पे, और हाइट कितनी, सिग्मा वाई है, तो सिग्मा वाई हाइट हो गई और एप्सिलॉन वाई इसका क्या हो गया, बेस हो गया, ठीक है, इसका एरिया हो गया। अब एप्सिलॉन वाई को अपन क्या लिख सकते हैं, एप्सिलॉन वाई क्या लिख सकते हैं, अपन ने पढ़ रखा है भाई ई बराबर क्या होता है, सिग्मा अपान वाई, यानी sigma Y upon epsilon Y होता है ना, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी बराबर stress with respect to strain. अब मेरे को एप्सिलॉन वाई की वैल्यू चाहिए तो क्या हो जाएगा, epsilon Y equal to sigma Y with respect to E. इसकी वैल्यू मैं यहाँ पे पुट कर सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पुट करूंगा तो one upon two sigma Y into epsilon Y की जगह हम क्या रख देंगे, sigma Y out of E, ठीक है, एक बार और sigma Y out of E, ये सिग्मा वाई और सिग्मा वाई का गुणा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, one upon two sigma Y का whole square with respect to E. तो टोटल फार्मूला क्या बन गया, ठीक है, ये टोटल फार्मूला अगर देखा जाए तो ये बन गया आपका sigma Y square out of two E. क्या बन गया, sigma Y square out of two E. इसको इरेज कर देते हैं, ठीक है, समझ गए ना, बस याद एकदम मुद्दे की चीज रखनी है इस टाइम पे, ठीक है, एकदम क्या रखना है, एकदम इंपॉर्टेंट चीजें ही रखनी है। तो इंपॉर्टेंट क्या है आपके लिए यहाँ पर, इंपॉर्टेंट ये है sigma Y square out of two E. तो पूछे कि मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस की वैल्यू कितनी होती है, तो sigma Y square out of two E. अगर सिग्मा वाई की वैल्यू दे दी जाए कि यील्ड स्ट्रेंथ इतनी है, ई मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इतनी इतना है, तो मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस कितना होगा, आंसर है दैट, ठीक है, इसको बता देना है, यहाँ पे इलास्टिक लिमिट था। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, sigma Y square out of two E. ये डायरेक्टली क्या मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस का फार्मूला है, ठीक है, याद रखना इसको डायरेक्टली। क्वेश्चन है पूछ ले सर रेजिलियंस का फार्मूला क्या होता है, कुछ नहीं करना, मॉडुलस ऑफ देखिए एक फार्मूला और बता देता हूँ मैं यहाँ पे, यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, modulus of resilience is equal to, modulus of resilience is equal to होता है, ठीक है, modulus of sorry sorry resilience is equal to होता है, ठीक है, क्या resilience is equal to modulus of resilience into volume, ठीक है, रेजिलियंस इज इक्वल टू क्या होता है, रेजिलियंस इज इक्वल टू होता है modulus of resilience into volume, into क्या होता है आपका वॉल्यूम होता है। तो मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस की वैल्यू क्या है, sigma Y square with respect to two E into, अगर मैं इसमें वॉल्यूम कर देता हूँ, इंटू क्या कर देता हूँ वॉल्यूम, तो ये वैल्यू कहलाएगी मेरी रेजिलियंस की। ये बात भी याद रखनी है, दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दोनों याद रखना है, ठीक है। मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस का फार्मूला ये, इसमें अगर वॉल्यूम का गुणा कर दें तो आपको क्या मिल जाता है, इसमें मिल जाता है आपको रेजिलियंस, क्या मिल जाता है, रेजिलियंस मिल जाता है, ठीक है। यहाँ तक कहानी क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं ना। तो रेजिलियंस और मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस में दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, दोनों को याद रखना है, ओके। अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट क्या है, अगला पॉइंट है आपका टफनेस। टफनेस क्या होता है, टफनेस होता है आपका रेजिस्टेंस अगेंस्ट इंपैक्ट लोडिंग। ये जो गुण होता है ना, इसको अपन टफनेस बोलते हैं। एक वर्ड में बता रहा हूँ, resistance against tough impact loading, ठीक है। और इसमें क्या लिखा है, the ability of metal absorb energy below fracture. Fracture point के अंदर जो एनर्जी एब्जॉर्ब होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, उसको भी अपन टफनेस बोलते हैं, ठीक है। फ्रैक्चर पॉइंट के पहले जितनी भी एनर्जी स्टोर होती है उसको भी अपन क्या बोलते हैं, toughness. Toughness is toughness is desirable prevent fracture against impact loading. It is equal to total area under deflection curve up to fracture point. Load deflex load deflection curve देखो एक दो डिफिनेशन इसकी याद रख लेना आप, मैं यहाँ पे साफ साफ लिख देता हूँ, दो डिफिनेशन याद रखनी। एक resistance against impact loading, resistance against impact loading, ठीक है, रेजिस्टेंस अगेंस्ट इंपैक्ट लोडिंग, इसको भी अपन टफनेस बोलते हैं, इंपैक्ट लोडिंग ये एक हो गया आपका, ठीक है, रेजिस्टेंस अगेंस्ट आपका इंपैक्ट लोडिंग ये हो गया आपका। दूसरा आपको जो है तो याद रखना है, ठीक है, ठीक है, ये तो पहला हो गया। दूसरा आपको याद रखना है, it is equal to total area under total area under load deflection curve up to fracture point. तो जो total area load deflection curve के अंदर फ्रैक्चर पॉइंट तक होता है वो भी आपका टफनेस कहलाता है। दोनों चीज याद रख लेना, क्वेश्चन इतने से बनेगा, बस हो गया, ठीक है। अगला आपका मॉडुलस ऑफ टफनेस, ये क्या होता है, area under stress strain curve within failure point या with fracture point, fracture stage तक जो टोटल स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का एरिया होता है, आपने पढ़ा कुछ ऐसा, ठीक है। ये फ्रैक्चर पॉइंट एफ था अपना, ठीक है, एफ एफ ही पॉइंट पे फ्रैक्चर पॉइंट था ना, तो ये एफ पॉइंट तक जितना भी एरिया स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का ये टोटल जो एरिया है, ये एरिया क्या कहलाएगा आपका, मॉडुलस ऑफ टफनेस। क्या कहलाएगा, मॉडुलस ऑफ टफनेस, ठीक है, मॉडुलस ऑफ टफनेस, तो ये बात भी याद रखना है, ओके। मॉडुलस ऑफ टफनेस क्या है, area under stress strain curve within elastic limit, ठीक है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो, area under stress strain curve within elastic limit, ठीक है, ओके। तो ductile material are tough than brittle material, ठीक, less tough are brittle material, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए अगला पॉइंट क्या है, हार्डनेस। हार्डनेस क्या होता है, रेजिस्टेंस अगेंस्ट स्क्रैच, ठीक है, स्क्रैच मतलब कुछ भी स्क्रैच या इंडिटेशन, इसके अगेंस्ट जो रेजिस्टेंस देता है उसको अपन क्या बोलते हैं, हार्डनेस बोलते हैं, ठीक है। इसमें कुछ पॉइंट लिखा है, these stress corresponding to fracture is called rupture और फ्रैक्चर स्ट्रेंथ। अगर आप करस्पॉन्डिंग टू अल्टीमेट पॉइंट की बात करेंगे तो इसको अल्टीमेट स्ट्रेंथ कहते हैं, अगर इसको अपन यील्ड स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो यील्ड पॉइंट कहते हैं, ठीक है। तीनों पॉइंट है, इनको भी याद रख लीजिएगा, ओके। बाकी हार्डनेस क्या चीज़ है, रेजिस्टेंस अगेंस्ट स्क्रैच लोडिंग। अब बात आती है क्रीप की, ये क्रीप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये इससे मतलब क्वेश्चन बनते ही हर बार है। क्रीप क्या होता है, क्रीप के बारे में बता देता हूँ। Permanent deformation which is recovered when the passage of time, constant loading, creep is plastic nature and after loading removal most of the part of creep deflection is not recoverable. देखो समझिए मेरी बात, पहली बात तो क्रीप में एक बात याद रखना है, क्रीप नॉन इलास्टिक स्ट्रेन है। कैसा है creep, non elastic strain. Non elastic strain का मतलब ये है कि अगर आप लोडिंग लगा करके हटा देते हो तो वापस से रिकवर नहीं होगा, जो स्ट्रेन आ गया सो दिखेगा आपको, रहेगा परमानेंट स्ट्रेन होगा क्रीप के अंदर। क्रीप के अंदर होता क्या, जैसे मान लेता हूँ मैं दो मिनट समझाऊंगा एकदम अच्छे समझ में आ जाएगा। एक मटेरियल इसके अंदर आपने लोडिंग लगाया, ये इधर की तरफ फिक्स है, लेट सपोज इधर की तरफ फिक्स है, अब इसके अंदर आपने क्या लगाया, पी लोड लगाया, इस पी लोड का इसके अंदर कुछ डिफॉर्मेशन आ गया जो इंस्टेंट होगा, तुरंत आ जाएगा एक डिफॉर्मेशन। दूसरा क्या होगा सर, दूसरा ये होगा कि इसका जो लोडिंग आपने लगे रहने दी under the passage of time, बहुत लंबे समय के लिए आपने क्या किया, इस लोडिंग पी लोड को नहीं हटाया, तो क्या होगा, चूंकि ये जो मटेरियल है ये मेटल किससे बना हुआ है, ये छोटे छोटे पार्टिकल से। भाई कोई भी पदार्थ होगा, जैसे मान लो माइल्ड स्टील है तो माइल्ड स्टील के पार्टिकल से बना होगा, और पार्टिकल के बीच होते हैं कुछ स्पेस जिनको बोलते हैं इंट्रामोलिकुलर स्पेस। क्या बोलते हैं? इंट्रामोलिकुलर स्पेस है, जिसको अपन मॉलिक्यूल स्पेस बोलते हैं। अभी लोडिंग इस पे लगी हुई तो मॉलिक्यूल जो स्पेस धीरे धीरे बढ़ेंगे, तो उनके बीच थोड़े से बढ़ेंगे ना, तो वो जो मॉलिक्यूलर स्पेस बढ़ने के कारण एक एक्स्ट्रा डिफॉर्मेशन आएगा आफ्टर सम टाइम, कुछ दिनों के बाद। कुछ दिनों के बाद ये जो मॉलिक्यूलर स्पेस बढ़ने के कारण एक और डिफॉर्मेशन आएगा, वो जो एक्स्ट्रा डिफॉर्मेशन होगा उसको अपन लोग बोलेंगे क्रीप। मेरी बात को ध्यान से सुना अगर आपने तो एक बार और समझा देता हूँ। ये जो अगर मान लो कोई मटेरियल है उसके अंदर हमने कुछ लोडिंग लगा दी और छोड़ दी लंबे समय के लिए, लोडिंग लगाई और छोड़ दी, लोडिंग लगा करके जब आप उसमें छोड़ देते हो, ठीक है, कुछ टाइम के लिए, तो होता यूं है कि जो उसके इंट्रामोलिकुलर स्पेस धीरे धीरे बढ़ते हैं, और बढ़ने के बाद क्या होता है, कुछ एक्स्ट्रा डिफॉर्मेशन, तुरंत जो डिफॉर्मेशन है वो क्रीप नहीं है, तुरंत डिफॉर्मेशन वो क्रीप नहीं, extra deformation under the passage of time, कुछ समय के बाद आता है, उसको अपन लोग क्या बोलते हैं, क्रीप बोलते हैं। तो जो एक्स्ट्रा डिफॉर्मेशन है वो क्रीप है। वो क्रीप कौन सा, नॉन इलास्टिक स्ट्रेन है। अगर आप लोडिंग हटा भी देते हो तो वापस अब रिकवर नहीं होगा, तो ये जो स्पेस आ गया ना मॉलिक्यूल्स के बीच में वापस रिकवर्ड नहीं होगा, इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, क्रीप बोलते हैं। यहाँ पे लिखा है नॉन रिकवरेबल होता है, ठीक है, ये वापस रिकवर नहीं होता है, इसको अपन क्या बोलते हैं, क्रीप बोलते हैं, ठीक है। तो क्रीप समझ में आ गया ना, ओके। अब देखो फैक्टर ऑफ फैक्टर अफेक्टिंग कौन कौन से क्रीप को, ये भी पूछ लेता है कभी कभी। तो देखो मैग्नीट्यूड ऑफ लोड, जितना ज्यादा लोड होगा उतना ज्यादा इसके अंदर आएगा, तो पहला तो मैग्नीट्यूड लोड पर लोड ज्यादा तो क्रीप ज्यादा होगा। टाइप्स ऑफ लोडिंग, लोडिंग अगर डायनेमिक होगी तो ज्यादा चांसेस है भाई जल्दी उसके अंदर स्पेस बढ़ जाए उनके मॉलिक्यूल का। स्टैटिक लोडिंग है धीरे धीरे बढ़ेगा। टाइम और, और एज, टाइम जितना ज्यादा होगा ये क्रीप उतना ज्यादा होगा। टेम्परेचर जितना ज्यादा होगा स्पेस उतने ज्यादा जल्दी बढ़ेंगे, मतलब टेम्परेचर पर डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर अगर इंक्रीज होगा, ठीक है, तो क्रीप आपका ज्यादा मिलेगा, ठीक है, अगर टेम्परेचर ज्यादा है ज्यादा मिलेगा। इसका एक मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल बताऊं, आपने घरों में, घरों में क्या देखा होगा, आपने घरों में आपके जो मम्मी लोग हैं वो कपड़े सुखाते होंगे। तो मान लो दो पोल हैं, दो पोल में अपन कपड़े कैसे सुखाते हैं, हम बीच में क्या करते हैं, एक तार बांध देते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे हमने क्या किया, दो पोल थे, एक ही दो कुछ भी खूंटी समझ सकते हो, यहाँ पे कुछ भी ऐसा बांधने का जुगाड़ बांध दिया हमने। ये स्टील की वायर थी, ठीक है, स्टील की वायर थी, अपन ने इसके अंदर बांध दिया, अभी एकदम ये टाइट थी। फिर आप क्या करो, डेली इसके अंदर कपड़े डाल रहे हो, डेली कपड़े डालते जा रहे हो, डालते जा रहे हो, एक दिन क्या होगा ना, मतलब ऐसे कुछ टाइम के बाद आपने कुछ ढीला नहीं किया पर भी, भी ये ऐसे हो जाएगा, कुछ यूं हो जाएगा, यूं। ये क्या हुआ एक्चुअली में, तुरंत आपने जब बांधा था, तुरंत कपड़े सुखाए थे, क्या एक दिन में हो गया था? नहीं हुआ ना। जब दस बीस दिन पर या दो चार महीने कपड़े सुखाते रहे तब ये ऐसे फैल गया, ऐसे झुकने लग गया। तो ये जो स्ट्रेन आया ना, ये अभी जो ऐसा नहीं ये रिकवर हो जाएगा, नहीं होगा। ये स्ट्रेन क्या कहलाता है, ये स्ट्रेन कहलाता है आपका क्रीप, यही क्रीप कहलाता है, ठीक है। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बता रहा हूँ, समझ गए होंगे आप, ठीक है। बात करेंगे अगला है आपका फटीग पॉइंट। फटीग क्या कहलाता है भाई, देखो फटीग क्या कहलाता है आपका, ड्यू टू साइक्लिक और रिवर्सिबल साइक्लिक लोडिंग। अगर जैसे मान लो किसी मटेरियल के अंदर आप बार बार साइक्लिक और रिवर्सिबल साइक्लिक लोडिंग लगा रहे हो, एक प्रकार का डायनेमिक लोडिंग लगाए जा रहे हो, लगाए जा रहे हो, तो होगा यूं ना कि जैसे कोई मटेरियल बना है, इसके जो मॉलिक्यूलर स्पेस है धीरे धीरे बढ़ने लग जाएंगे। भाई ये है मान लो ये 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 वॉइड्स इसके क्या होते हैं, बढ़ने लग जाएंगे, बढ़ते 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 फाइनल यहाँ से एक बार फेलियर हो जाएगा। समझ रहे हो, बार बार इसके ऊपर लोडिंग लग रही, लोडिंग लग रही, लोडिंग लग रही, डायनेमिक लोडिंग आ रहा जा रहा है, आ रहा जा रहा है, बार बार साइक्लिक लोडिंग लग रही है, तो क्या होगा, ये जो स्पेस है धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे और यहाँ से एक क्रैक बन जाता है और क्रैक बन करके फाइनल फेलियर हो जाता है। इसी फेलियर को अपन क्या बोलते हैं, फटीग फेलियर, या इस गुण को फैटिग बोलते हैं। तो क्या लिखा है, ड्यू टू साइक्लिक और reverse cyclic and reverse cyclic loading fracture failure may be occur if total accumulated strain energy exceed the toughness, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है आपका, ये कहलाता है आपका फटीग। फटीग समझ में आ गया, कुछ नहीं, ये जो स्पेस है बहुत ज्यादा बढ़ जाए जब और बढ़ करके फाइनल फेलियर हो जाए तो इसको अपन क्या बोल देते हैं, फटीग बोल देते हैं, ठीक है। किसके कारण, due to reverse cyclic loading, ठीक है, due to reverse cyclic loading, okay. तो ये तो कुछ प्रॉपर्टीज थी मटेरियल की, ठीक है। अभी कुछ और आएंगे उनके बारे में अपन बात करेंगे। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा मेटल के बिहेवियर के बारे में, टाइप्स ऑफ मेटल बिहेवियर, ठीक है। पहला क्या है आपका, tension failure in ductile material. अगर कोई डक्टाइल मटेरियल उसके अंदर आप टेंसाइल लोडिंग लगा रहे हो तो फेलियर कैसा होगा, इस फेलियर को अपन लोग बोलते हैं कप कोन फेलियर। क्या बोलते हैं अपन, कप कोन फेलियर। कभी भी टेंसाइल लोडिंग अगर आप डक्टाइल मटेरियल के केस में लगा रहे हो तो जो लोडिंग होगी, सॉरी जो फेलियर होगा वो कैसा होगा, कप कोन फेलियर होगा। मतलब फेलियर कैसे होगा, ये जैसे मटेरियल ना इस पर आप लोडिंग लगाओ तो फेलियर ऐसे होगा, देखो फेलियर ऐसे होगा कुछ, मतलब फेलियर के बाद क्रॉस सेक्शन कुछ ऐसे हो जाएगा, इसके बाद टूटेगा, ऐसे कुछ हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं इसका जो फेलियर है लगभग 45 डिग्री पर होता है ना, तो इसलिए अपन इसको क्या बोलते हैं, कप कोन फेलियर बोलते हैं। कुछ इस कदर हो जाता है इसका क्रॉस सेक्शन ड्यूरिंग फेलियर, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं अपन, कप कोन फेलियर बोलते हैं। कितने डिग्री पर होता है, 45 डिग्री पर होता है, ओके। दूसरी बात कर लेते हैं टेंशन फेलियर इन टेंशन, समझ में आ गया। दूसरा क्या होता है आपका, ductile failure in brittle material, sorry tension failure in brittle. Brittle case में कैसा होगा, लेट सपोज आपने क्या लिया, कंक्रीट का ले लिया कुछ, कंक्रीट एक प्रकार का ब्रिटल मटेरियल है, कंक्रीट के पार्टिकल है कुछ इसके अंदर, तो इस तरीके से है कुछ, ठीक है। अब इसके अंदर आपने क्या करी, टेंसाइल लोडिंग लगा दी पी की। किसकी लोडिंग लगा दी, टेंसाइल लोडिंग पी की। होगा यूं, इसके अंदर भी जो इसके वाइड्स हैं धीरे धीरे बड़े होंगे और फट से टूट जाएगा, क्योंकि इसके अंदर टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑलरेडी बहुत कम है। तो इस तरीके से फेलियर कैसा होता है, 90 डिग्री पर। तो क्वेश्चन पूछे कि टेंसाइल लोडिंग के केस में ब्रिटल मटेरियल में किस तरीके के फेलियर होगा, तो 90 डिग्री बताइएगा। और अगर पूछे डक्टाइल मटेरियल के केस में टेंसाइल लोडिंग में कैसा फेलियर होगा, तो 45 डिग्री पर होगा। नाम इसका कप कोन फेलियर, इसमें आपका नॉर्मल में फेलियर होगा। कंप्रेशन फेलियर की बात करते हैं तो अगर बात करते हैं ब्रिटल डक्टाइल मटेरियल में तो फेलियर होगा बल्जिंग। क्या हो जाएगी आपकी, बल्जिंग होगी। क्या होगी, बल्जिंग, मतलब फैल जाएगा कुछ ऐसे, देखो ऐसे आपकी फैल जाती है, इसको बल्जिंग बोलते हैं, बल्जिंग होगा, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं कि इसके अंदर कंक्रीट के अंदर, तो जो कंक्रीट के अंदर आते हैं क्रैक्स लोडिंग के दौरान ही कितने डिग्री पर आ जाते हैं, 45 डिग्री पर इसके जनरली क्रैक्स आ जाते हैं, ठीक है। कैसे आते हैं, क्रैक आ जाते हैं 45 डिग्री पर। एक फेलियर और पूछा जाता है जो आप याद रख सकते हैं, ड्यू टू किसके कारण, ये ड्यू टू पूछा जाता है आपका टॉर्क के कारण। तो टॉर्क के कारण कैसा फेलियर होगा, ये बात भी थोड़ा सा याद रख लेंगे तो बहुत हेल्प हो जाएगी, ठीक है। टॉर्क के कारण कैसा फेलियर होता है, तो देखिए एक मैं यहाँ पे लिखा देता हूँ आपको जनरली यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे लिखा देता चलो टॉर्क के कारण, ठीक है, टॉर्क के कारण। तो टॉर्क के कारण अगर आप बात करते हैं डक्टाइल मटेरियल में, ठीक है, डक्टाइल मटेरियल, तो डक्टाइल मटेरियल में टॉर्क लोडिंग या टॉर्सन के कारण कैसा फेलियर होता है, तो हमेशा ही होता है 90 डिग्री पर। कैसा होता है, 90 डिग्री पर। और अगर बात कर लेते हैं ब्रिटल मटेरियल के केस में कैसा होता है, तो ब्रिटल मटेरियल के केस में होता है आपका हेलिकल फेलियर। कैसा होता है आपका, हेलिकल फेलियर होता है, ठीक है। कैसा, हेलिकॉइडल बोलते हैं इसको, हेलिकॉइडल फेलियर, हेलिकॉइडल फेलियर होता है, ठीक है। ये बात भी आपको याद रखनी इंपॉर्टेंट है, हेलिकॉइडल फेलियर होता है किस केस में, ब्रिटल मटेरियल के केस में। अगर लोडिंग आपका क्या लग रहा है, टॉर्क लोडिंग लगी, तो किसी प्रकार का टॉर्क इफेक्ट लग रहा है, टॉर्सन लग रहा है, ठीक है, कैसा फेलियर होता है, हेलिकॉइडल, बस याद रखना है, दैट्स इट, इतना इंपॉर्टेंट है, नाम ही इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, stress, internal resistance offered by deformation, ये सब तो पढ़ा दिया, ठीक है। अब स्ट्रेस होते हैं कितने प्रकार के, यहाँ पे देख लो, ठीक है, नॉर्मल स्ट्रेस और शियर स्ट्रेस दो प्रकार के होते हैं, नॉर्मल और शियर। नॉर्मल को भी दो पार्ट में, बेसिकली एक पार्ट में यहाँ पे और ऐड कर देता हूँ, ये होता है आपका बियरिंग स्ट्रेस। क्या होता है आपका बियरिंग स्ट्रेस, ठीक है, ये क्या होता है आपका बियरिंग स्ट्रेस। और इधर अगर देखते हैं शियर स्ट्रेस दो प्रकार के, एक डायरेक्ट शियर स्ट्रेस, एक टेंजेंशियल शियर स्ट्रेस। याद रख लो, डायरेक्ट शियर स्ट्रेस नॉर्मल और बेंडिंग शियर स्ट्रेस। बेंडिंग के कारण, बेंडिंग लोडिंग के कारण जो स्ट्रेस जनरेट होता है, बेंडिंग डायरेक्ट लोडिंग के कारण जो स्ट्रेस जनरेट हो रहा है वो डायरेक्ट नॉर्मल स्ट्रेस हो गया, ठीक है। बेयरिंग मतलब होता है जब एक बॉडी दूसरी बॉडी पर सब्जेक्टेड होती है। लेट सपोज जैसे फुटिंग जो सब्जेक्टेड है कॉलम के ऊपर, सॉरी <laughs> कॉलम के ऊपर नहीं, कॉलम सब्जेक्टेड फुटिंग कारण, तो जो उनकी सरफेस पर जैसे इस तरीके से रखा हुआ खड़ा हुआ ना, तो यहाँ पर जो स्ट्रेस जनरेट हो रहा है फुटिंग और कॉलम की जो मतलब मीटिंग पॉइंट, वहाँ पर जो स्ट्रेस जनरेट होता है वो आपका बियरिंग स्ट्रेस होता है। डायरेक्ट शियर स्ट्रेस क्या है, डायरेक्ट शियर स्ट्रेस जो शियर फोर्स के कारण जनरेट होता है, किस कारण, शियर फोर्स के कारण। और टेंजेंशियल शियर स्ट्रेस जो जनरेट होता है टॉर्सन के कारण, ठीक है। टॉर्सन कारण जो स्ट्रेस जनरेट होता है आपका टेंजेंशियल शियर स्ट्रेस, या इसको अपन इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस भी बोलते हैं, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस भी बोलते हैं, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस भी बोलते हैं, ठीक है। ये किसके कारण होता है, ये होता है आपका टॉर्सन के कारण, और शियर फोर्स का नाम आपका डायरेक्ट शियर स्ट्रेस जनरेट होता है। यहाँ तक कहानी क्लियर, आगे चलते हैं। न्यूट्रल एक्सिस क्या होती है, axis about which cross section of beam is pure rotation, जिसके अबाउट पूरा क्रॉस सेक्शन बीम का रोटेट करता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है आपका न्यूट्रल एक्सिस कहलाता है, ओके, न्यूट्रल एक्सिस कहलाता है, ओके। अब इसके कुछ साइन कन्वेंशन देख लीजिए। देखिए नॉर्मल स्ट्रेस का साइन कन्वेंशन अगर टेंसाइल है तो इस तरीके से समझ लो, एक्सिस के बाद जो स्ट्रेस लग रहा है ना, ये देखो इस तरीके से, ठीक है, जैसे ये लोडिंग मान लो सपोज लगा दी तो इसके अगेंस्ट जनरेट होगा, तो ये जो स्ट्रेस जनरेट हो रहे हैं, ये लोडिंग के, ये जैसे ये क्या टेंसाइल स्ट्रेस जनरेट हो रहा है ना, तो टेंसाइल स्ट्रेस का अपन कैसा लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं, ठीक है, और कंप्रेसिव स्ट्रेस को कैसा लेते हैं, निगेटिव मानते हैं। शियर स्ट्रेस का याद रख लेना, शियर स्ट्रेस कैसा होता है, देखो शियर स्ट्रेस इस प्रकार का साइन कन्वेंशन, तो इसको पॉजिटिव बोलते हैं, इसको निगेटिव बोलते हैं। ऐसा क्यों होता है, देखो ये वाला है आपका पॉजिटिव फेस, ये डायरेक्शन भी होती है पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव पॉजिटिव हो गया ना। और सेम चीज अगर यहाँ पे बात करते हैं तो ये वाला भी देखो, ये पॉजिटिव, ये निगेटिव फेस है और निगेटिव डायरेक्शन, तो निगेटिव निगेटिव हो गया। दो चीज देखते हैं, एक देखते हैं हम क्या फेस और एक देखते हैं अपन डायरेक्शन। जैसे ये वाला फेस तो पॉजिटिव एक्स फेस है और ये वाला निगेटिव एक्स फेस है, ठीक है, निगेटिव एक्स फेस, ये वाला आपका पॉजिटिव वाई फेस है और ये आपका क्या है, निगेटिव वाई फेस, ठीक है। और ये वाली डायरेक्शन पॉजिटिव डायरेक्शन, इसके अपोजिट निगेटिव डायरेक्शन, ऊपर वाली पॉजिटिव नीचे निगेटिव। अब इसमें ये समझ लीजिए कि कहीं कहीं पर अगर पॉजिटिव पॉजिटिव और निगेटिव निगेटिव का कॉम्बिनेशन बन रहा है तो वो पॉजिटिव शियर होगा, और अगर इसका उल्टा बन रहा है माने positive positive sorry positive negative या निगेटिव पॉजिटिव, तो उसको अपन निगेटिव शियर बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए थोड़ा सा, कॉन्सेप्ट ज्यादा लोड नहीं लेना, ठीक है, ज्यादा अगर याद नहीं रहा तो इससे कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, बस एक बार देख लो कि अगर ऐसा कॉम्बिनेशन बने तो सीधा सा है। अभी यहाँ पे कंफ्यूज मत हो, अगर जिनको समझ में आ गया अच्छी बात, नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है। ये जितना दिख रहा है ना, अगर ऐसा दिख जाए तो निगेटिव शियर, ऐसा दिख जाए तो पॉजिटिव शियर, ठीक है, कहानी क्लियर है। लास्ट टाइम कंफ्यूजन नहीं चाहिए बाबू, ऐसा ही याद रखना है। ऐसा दिखे ना तो ये वाला दिख जाए, अगर ये वाला तो पॉजिटिव, ये वाला दिखे तो निगेटिव, सीधी सी बात है। बस हमको इतना पता है, ऐसा पॉजिटिव ऐसा निगेटिव, सीधी सी बात। आगे चलते हैं, ठीक है, आगे देखिए अब बात आती है हुक्स लॉ की। देखो हुक्स लॉ क्या होता है, पहले तो एजम्पशन देख लीजिए। मटेरियल हुक्स लॉ तभी वैलिड होगा, ठीक है, हुक्स लॉ तभी वैलिड होगा जब आपका मटेरियल आइसोट्रॉपिक होगा। अब ये आइसोट्रॉपिक क्या है, ये प्रॉपर्टी के अंदर तो पढ़ाया नहीं है आपने। आइसोट्रॉपिक देखा है, properties are equal in all direction, ठीक है। आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज किस प्रकार की, आइडेंटिकल, आइडेंटिकल, ठीक है, आइडेंटिकल, आइडेंटिकल मतलब जो पहचान बताएं, किसी मटेरियल की पहचान उसके मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी यानी ई से होती है। तो मतलब ई अगर सभी डायरेक्शन पे इक्वल है, माने ई एक्स भी बराबर है, ई वाई भी बराबर है और ई जेड भी बराबर है, माने modulus of elasticity in X axis, modulus of elasticity in Y axis, modulus of elasticity in Z axis is equal, ठीक है। अगर सभी डायरेक्शन में इक्वल है तो वो प्रॉपर्टी कहलाएगी आपकी आइसोट्रॉपिक। ऐसी मटेरियल प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, आइसोट्रॉपिक, ठीक है। इसके बाद कुछ नोट दिया है, if properties round different in three mutual perpendicular direction then material is called orthotropic. अगर ये तीनों ई एक्स, ई वाई और ई जेड तीनों अलग हों तो ऐसे मटेरियल को प्रॉपर्टी बोलते हैं अपन क्या, ऑर्थोट्रॉपिक। अगर तीनों डायरेक्शन पे अलग हों तो देखो तीनों डायरेक्शन पे अगर इक्वल है, देखा ना तीनों पर 90 डिग्री पर जो डायरेक्शन उनके इक्वल है, अगर, अगर तीनों में इक्वल है तो वो आपके क्या मतलब सभी डायरेक्शन में अगर इक्वल है प्रॉपर्टी, आइडेंटिकल प्रॉपर्टी, तो उसको अपन लोग क्या बोलते हैं, वो, वो प्रॉपर्टी कहलाती है आइसोट्रॉपिक। और अगर तीनों डायरेक्शन में अलग अलग है तो वो कहलाएगी आपकी ऑर्थोट्रॉपिक, जैसा कि एग्जांपल है आपका वुड, ठीक है, जैसा कि एग्जांपल है आपका वुड। और अगर property are different all direction और सभी डायरेक्शन में अगर अलग है तो उसको बोलते हैं अपन क्या, एनिसोट्रॉपिक। कहानी क्लियर हुई तीनों के बीच में अंतर। आइसोट्रॉपिक के केस में जो आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज हैं वो सभी डायरेक्शन में इक्वल होंगी, कहानी क्लियर, सभी डायरेक्शन में। और अगर जो आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज है वो किन्हीं तीन डायरेक्शन में, सॉरी किन्हीं तीन एक्सिस के अबाउट इक्वल ना हो, ठीक है, लिखा नहीं यहाँ पे थ्री में mutually perpendicular directions in such a material called orthotropic. अगर तीन डायरेक्शन जैसे ई एक्स ई वाई जेड, अगर ये तीनों इक्वल ना हो एक दूसरे के तो वो प्रॉपर्टी कहलाएगी ऑर्थोट्रॉपिक। और किसी भी डायरेक्शन में अगर इक्वल ना हो तो क्या कहलाएगा आपका, एनिसोट्रॉपिक। तीनों कहानी क्लियर है। एग्जाम्पल एनिसोट्रॉपिक एग्जाम्पल क्रिस्टल आपका, आई ऑर्थोट्रॉपिक एग्जाम्पल आपका वुड, और आपका एक एग्जाम्पल और याद रखना है आइसोट्रॉपिक का तो अपन माइल्ड स्टील ही मानते हैं, ठीक है, ये हो गया। आगे चले, मटेरियल इज होमोजीनियस। होमोजीनियस क्या होता है आपका, होमोजीनियस, होमोजीनियस का मतलब ये होता है कि होमोजीनियस क्या होता है, properties are equal in all points throughout the volume, ठीक है, properties are equal to all point, सभी पॉइंट पर जो उसकी प्रॉपर्टीज है इक्वल होनी चाहिए। भाई कैसी प्रॉपर्टी और कहाँ का इक्वल, कुछ तो समझाओ सर, ऐसे ऊपर ऊपर थोड़ी काम चलेगा, तो रुक जाओ, सब्र करो। Similar property throughout the volume, एक शब्द में बोल रहा हूं, होमोजीनियस का मतलब सिर्फ इतना है, similar property throughout the volume, similar properties throughout the volume, ठीक है, similar property throughout the volume. कहने का मतलब क्या है, जैसे लेट सपोज हमने क्या लिया, कंक्रीट लिया, अब इसकी एक ऐसी प्रॉपर्टी जो सभी जगह बराबर हो, क्या ले लेते हैं, चलो डेंसिटी मान लेते हैं, लिखा ना density is constant at every point. Density मतलब डिनोट करते हैं इसे रो से, ये रो इसके हर पार्टिकल में इक्वल होना चाहिए। तो क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है भैया? जब आ, जो लेबर्स काम करते हैं ना तो वो इतना ध्यान नहीं देते कहाँ पे एकदम एक्यूरेट मसाला मिला है, भाई कहीं पे हो सकता है वाटर की मात्रा ज्यादा रह गई, कहीं पे सीमेंट कम हो तो उसकी डेंसिटी बढ़ गई, है ना। तो मतलब ये हर पॉइंट पे अगर इक्वल है, मैं किसी भी पॉइंट पे निकाल लूँ, किसी भी पॉइंट पे, यहाँ पे सिग्मा रो वन निकालूं, यहाँ पे रो टू निकालूं, यहाँ पे रो थ्री निकालूं, अगर मेरे को सभी पॉइंट पे बराबर मिल रहा है, पर्टिकुलर किसी मटेरियल की बात करो, कंक्रीट की, अब अपन सिविल इंजीनियर तो कंक्रीट की बात कर रहे हैं, अब कोई और मटेरियल की बात कर लें, ठीक है, उसी मटेरियल में, तो अगर हर एक पॉइंट पर डेंसिटी इक्वल है, हर एक पॉइंट पर डेंसिटी इक्वल है, तो ऐसे मटेरियल को बोलते हैं होमोजीनियस, जो प्रैक्टिकली सिविल इंजीनियरिंग केस में तो पॉसिबल नहीं होता, हम मानते हैं। आप देखते हो कभी आप पढ़ते हो बेंडिंग स्ट्रेस वाले केस में या आरसीसी में भी पढ़ोगे तो हम लोग पहले एज्यूम कर लेते हैं भैया मटेरियल हमारा आइसोट्रॉपिक और होमोजीनियस है, क्योंकि हम एज्यूम नहीं करेंगे तो हम एनालिसिस ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है, तो हम एज्यूम कर लेते हैं, लेकिन practically that is not possible, okay, practically ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, an isotropic material is always homogeneous but homogeneous material is not necessary to isotropic. यहाँ पे कहानी समझिएगा, आइसोट्रॉपिक मटेरियल ऑलवेज होमोजीनियस होता है क्योंकि उसकी जो प्रॉपर्टी सभी डायरेक्शन में इक्वल है, तो आइसोट्रॉपिक तो हो जाएगा होमोजीनियस, लेकिन कोई होमोजीनियस मटेरियल आइसोट्रॉपिक है कि नहीं ये कंफर्म नहीं। जैसे wood is homogeneous but not isotropic, ठीक है, जो वुड होता है, लकड़ी होता है, उसके रेशे सभी जगह बराबर होते हैं, लकड़ी लकड़ी के पार्टिकल सभी जगह इक्वल है, है ना, तो ये तो होमोजीनियस है, ठीक है, लेकिन आइसोट्रॉपिक नहीं है। कहानी समझ में आ गई। लेकिन मेटल जो होता है, मेटल होमोजीनियस होता है, साथ में आइसोट्रॉपिक भी होता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये दो कंपेरिजन लिखा है, एक बार अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बात करेंगे कि इसकी मटेरियल इन इलास्टिक की, मटेरियल इज इलास्टिक, अगर मटेरियल इलास्टिक होना चाहिए, तीसरा पॉइंट है हुक्स लॉ वैलिड के लिए, मतलब क्या है, the stress is directly proportional to strain under uniaxial loading case, ठीक है, यूनिएक्सियल लोडिंग के केस में स्ट्रेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होना चाहिए स्ट्रेन का, ठीक है। अब हुक्स ने क्या कहा था, हुक्स ने कहा था भैया stress is directly proportional to strain है विद इन प्रोपोर्शनल लिमिट, यही हुक्स का नियम था, ठीक है, यही हुक्स का नियम था। हुक्स का नियम क्या था, stress is directly proportional to strain within कहां तक, प्रोपोर्शनल लिमिट तक। मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको बहुत याद रखना क्योंकि इस चैप्टर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसी का स्टेटमेंट है। कहाँ का हुक्स लॉ क्या, हुक्स लॉ ने क्या बोला कि भैया जो स्ट्रेस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यहाँ पे लिख देता हूँ चलो, ठीक है, क्या बोला, stress is directly proportional to strain कहां तक, प्रोपोर्शनल लिमिट, प्रोपोर्शनल लिमिट, ठीक है। अब अगर प्रोपोर्शनल लिमिट ऑप्शन में हो तो जाके इलास्टिक लगाई, कहीं कहीं पर इलास्टिक भी दिया। रीजन ये है कि इलास्टिक और जो प्रोपोर्शनल बहुत बहुत माइनर चेंज होता है उनके अंदर, बहुत थोड़ी थोड़ी दूरी पर होते हैं, ठीक है, तो ये प्रोपोर्शनल लिमिट तक होता है, ठीक है, तो आप प्रोपोर्शनल लिमिट मार के आइएगा आंसर में, ठीक है, प्रोपोर्शनल लिमिट तक एलिजिबल होती है, ये आपका हुक्स लॉ कहलाता है। ये वैलिड किस किस केस में होगा, मटेरियल होमोजीनियस होना चाहिए, आइसोट्रॉपिक होना चाहिए और लीनियरली इलास्टिक होना चाहिए। बेसिकली इसको अगर सही मायने में देखा तो लीनियरली इलास्टिक होना चाहिए, ठीक है, लीनियरली इलास्टिक होना चाहिए, मतलब लीनियर होना चाहिए अप टू इलास्टिक पॉइंट तक, ठीक है। अब चूंकि लीनियरली इलास्टिक इसलिए हम लोग उसको बोल देते हैं कि अच्छा इलास्टिक पॉइंट, पर ऐसा नहीं है, इलास्टिक पॉइंट तक लीनियर नहीं होता, बेसिकली प्रोपोर्शनल पॉइंट तक होता है। सो आप लोग को याद रखना है प्रोपोर्शनल पॉइंट तक ही, ठीक है। हुक्स लॉ कहां तक वैलिड है, प्रोपोर्शनल पॉइंट तक, ठीक है। अगला पॉइंट चलते हैं, कुछ इलास्टिक कांस्टेंट है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, जैसे E equal to sigma upon E, ठीक है। ई क्या आपका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, ये क्या होता है, stress with respect to strain, ठीक है, ये इसका रेशियो होता है, ये आपका क्या कहलाता है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। अगर पूछे कि इसकी कितनी होती है माइल्ड स्टील के, two into ten to power five newton per mm square या मेगा पास्कल, आगे याद रखिएगा, ठीक है। एक होता है आपका क्या, शियर मॉडुलस, शियर मॉडुलस या अपन इसको मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी भी बोलते हैं। ये होता है G equal to tau out of theta, ठीक है। टाउ आउट ऑफ क्या, ये टाउ आउट ऑफ फाई दिया हुआ बेसिकली, ये शियर स्ट्रेस है और ये शियर स्ट्रेन है, ठीक है। तो shear stress with respect to shear strain is called modulus of rigidity, ठीक है। यहाँ तक कहानी क्लियर है। और क्या होता है आपका, हम्म, बल्क मॉडुलस कैसे डिनोट करते हैं, direct stress with respect to volumetric strain, ठीक है। Direct stress with respect to volumetric strain कैसे डिनोट करते हैं, सिग्मा आउट ऑफ भी होता है, ये भी इंपॉर्टेंट याद रखना। बल्क मॉडुलस क्या होता है, direct stress with respect to volumetric strain, ठीक है। K is inversely proportional to volumetric strain, ठीक है। If Poisson ratio of material is 0.5 then the such material is incompressible. अगर कोई किसी मटेरियल की पॉइजन रेशियो, अब पॉइजन रेशियो क्या ही बताता हूं मैं, याद रख लेना, एक स्टेटमेंट याद रखिएगा, ठीक है। अगर किसी मटेरियल की, ठीक है, अगर किसी मटेरियल की पॉइजन रेशियो 0.5 है देन मटेरियल इज इनकम्प्रेसिबल, उसको आप दबा नहीं सकते हो, ठीक है, ये कहने का मतलब है, तो याद रख लीजिएगा। पॉइजन रेशियो की बात करते हैं अपन, ठीक है। पॉइजन रेशियो क्या होता है, ये होता है आपका माइनस में लगाते हैं, ठीक है। जैसे क्या होता है ना, आप किसी मटेरियल को अगर खींच रहे हो, मतलब पी लगा के आप खींच रहे हो, तो इसका जो वाई वाला ये वाला जो फेस है ये क्या होगा, कंप्रेस होगा अंदर की तरफ, माने लेटरल स्ट्रेन कुछ कुछ तो आता है ना भाई। अपन ने क्या माना है कि ये हम इस पे लोडिंग लगा रहे हैं तो इसमें जो स्ट्रेन निकाले हैं केवल इसी डायरेक्शन पे आ रहा है, बट ऐसा थोड़ी होता है भाई इसी डायरेक्शन पे आएगा। आप जब ये ये खींच करके थोड़ा जब इसकी लेंथ बढ़ रही तो इसका जो अदर डायमेंशन माने जो इसकी विड्थ है डेप्थ वो कम हो रही होगी, ठीक है। तो वही होता है lateral strain with respect to longitudinal strain, ठीक। माइनस क्यों लगाती है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट होती है अदर अदर जो फेसेस हैं तो कॉन्ट्रैक्ट होती है, तो क्या लेटरल आउट ऑफ लॉन्गिट्यूडनल, याद रख लेना, mu equal to lateral strain with respect to longitudinal strain, इसी को अपन लोग क्या बोलते हैं, पॉइजन रेशियो बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पॉइजन रेशियो, ठीक है। अब इसकी जो जनरल रेंज होती है ये माइनस वन से लेकर जीरो पॉइंट फाइव तक होती है, थ्योरेटिकल है, ठीक है, सभी के लिए जनरली होती है। बट अगर पूछ ले कि Civil Engineering वैल्यू कितनी है तो जीरो से लेकर जीरो पॉइंट फाइव तक। दो प्रकार क्वेश्चन पूछे, थ्योरेटिकल वैल्यू माइनस वन से लेकर जीरो पॉइंट फाइव तक। अगर क्वेश्चन पूछे कि Civil Engineering वर्क के लिए पॉइजन रेशियो की वैल्यू जीरो से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव तक होती है, ये बात याद रखना, अपने को टिक यही वाला मारना है, जीरो से लेकर जीरो पॉइंट फाइव वाला, ठीक है। अगर टोटल पूछे तब लगाएंगे माइनस वन से लेकर जीरो पॉइंट फाइव तक। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बनेगा, ये भी बनेगा, बहुत बार पूछा गया है, जीरो पॉइंट से लेकर जीरो पॉइंट फाइव तक। अगला आ जाता है क्या, ठीक है, <clears throat> किसी का माइनस किसका होता है, ह्यूमन टिश्यू का ही होता है, ठीक है। ह्यूमन टिश्यू जो हमारी सेल्स होती है ना, हमारे ऊतक होते हैं मानव शरीर का, ऊतक बोलते हैं टिश्यू को, इसका क्या होता है, माइनस में होता है पॉइजन रेशियो, ठीक है। अगला देख लीजिए, the Poisson ratio of ठीक है, rheopectic material is found the negative, ठीक है, जैसे ह्यूमन टिश्यू हो गया, ओके, ये समझ में आ गया। अब कुछ कुछ वैल्यू यहाँ पर आपको दी हुई, डायरेक्टली याद रख लेना, पूरा याद कर लीजिए। कॉर्क का जीरो, ग्लास का जीरो पॉइंट वन से zero point zero point zero one से जीरो पॉइंट जीरो फाइव तक, कंक्रीट का जीरो पॉइंट वन से जीरो पॉइंट टू तक, इलास्टिक मटेरियल मेटल्स का zero point two five, zero point four two तक, स्टील का zero point two eight six तक होता है, ठीक है, ये स्टील का, एल्यूमिनियम का zero point three three, perfectly elastic material का जीरो पॉइंट टू फाइव, इलास्टिक ये स्टील का कहीं पर जीरो पॉइंट वन टू से लेकर जीरो पॉइंट टू फाइव भी रेंज दिया रहता है, ये दोनों सही है, दोनों देख लीजिए, जो ऑप्शन में रहे मार देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या जीरो पॉइंट टू एट आपका क्या होता है, elastic material, elastic sorry sorry just second, ठीक है, जस्ट सेकेंड, zero point two seven zero point three होता है, हाँ ठीक है, जीरो पॉइंट टू सेवन से जीरो पॉइंट थ्री होता है, ठीक है, जीरो पॉइंट गलती से लिख गया, zero point two seven zero point three होता है, स्टील का याद रख लीजिएगा, ठीक है। एल्यूमिनियम का जीरो पॉइंट थ्री थ्री बहुत पूछता है, याद रखना, पूरा टेबल एकदम याद कर लो, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या दिया था, Poisson ratio represent the lateral strain to longitudinal, ठीक है, वही सर लिखे, इसको पढ़ लीजिएगा। आगे देखते हैं, हाँ ये सबसे ज्यादा अगर मेरे से कोई ये पूछे कि सर पूरे चैप्टर में आप ऐसा तीन चार पॉइंट क्या याद करवाना चाहोगे, तो मैं बोलूंगा पहले पॉइजन रेशियो की वैल्यू, दूसरा आप याद रख लो हुक्स लॉ का नियम वो कहां तक वैलिड है, और तीसरा बोलूंगा कि ये इलास्टिक कांस्टेंट के बीच रिलेशन। ये तीन चीजें बोलूंगा जो एकदम आप रट लो, तीन चार चीजें जहां से क्वेश्चन डायरेक्टली फंसेगा, डायरेक्टली एकदम लिख के ले लो, अगर क्वेश्चन आया तो यहीं से आएगा। क्या है, inter relation between elastic constant, ये तीनों रिलेशन याद रखने हैं। E is equal to three K one minus two mu, ये पहला relation, E is equal to two G one plus mu, तीसरा दूसरा हो गया। तीसरा है E is equal to nine K G out of three K plus G, फिर चौथा है ये mu is equal to three K minus two G out of six K plus two G. कुछ भी याद ना हो इस चैप्टर में, सब भूल जाइएगा, ये फार्मूला नहीं भूलना है, खास करके खास करके स्टार्टिंग की ये दो फार्मूले, इससे न्यूमेरिकल भी बनेंगे, इससे थ्योरी भी डायरेक्टली पूछी जाएगी, रिलेशन पूछे जाएंगे, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, वे भी वी आई पी जो बोल दो इसको, बहुत ज्यादा important. E is equal to three K one minus two mu, K क्या है, बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, एक ई आपका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, म्यू क्या है आपका पॉइजन रेशियो, और इसमें जी क्या है, जी आपका मैंने ऊपर बता दिया आपको सीयर मॉडुलर, ठीक है, जी आपका सीयर मॉडुलस, ई आपका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, म्यू आपका क्या है पॉइजन रेशियो, ठीक है। बाकी सारी कहानी समझ गए। जब जब रिलेशन पूछे, जैसे मान लो आपको वैल्यू दे दी जी की, वैल्यू दे दी ई की, अब आपसे पूछा म्यू क्या है, तो ये वाला लगाइएगा, दूसरा वाला फार्मूला, तो फार्मूला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एकदम रट लो इनको, ठीक है, अच्छे से। आगे आ जाते हैं elongation of bar due to axial loading. Axial loading मान लो किसी बार के अंदर आपने लगाया है तो उसके अंदर टोटल इलोंगेशन कितना होगा, ठीक है, टोटल कितनी लंबाई बढ़ेगी, तो जो डेल एल होगा वो पी एल अपान ए ई है, ठीक है, क्या है P L upon A E, P क्या है टोटल लोड, एल इसकी टोटल लेंथ, ए इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया, और ई इसकी मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो टोटल जो लेंथ में चेंज हुआ है वो फाइनली आपको कितना होगा, पी एल अपान ए ई। कहानी सही है, आगे देख लेते हैं। अब लेट सपोज क्या है, ऐसे कई सारे स्टेप्ड बार को, ठीक है, ऐसे जस्ट सेकंड,
हेलो।
हेलो,
हाँ भैया जैन बुक से बोल रहा हूँ, बंदा आया आपका।
ठीक है, तो आ जाइए भाई, देखिए अब क्या मान लीजिए स्टेप्ड बार है, स्टेप्ड बार मतलब ऐसे दो तीन बार कनेक्टेड है जिनके डायमीटर अलग अलग है, ठीक है, स्टेप्ड बार ये कनेक्टेड है। आप क्वेश्चन पूछ ले कि इनके अंदर अगर लोडिंग लग रही है तो डिफॉर्मेशन कैसा होगा, तीनों में कुछ नहीं करना, अलग अलग, जैसे ए वन इसका क्रॉस सेक्शन, इसका ए टू, इसका ए थ्री दिया हुआ है, ठीक है, और इसकी जो लेंथ है आपको A B B C C D सबके अलग अलग दी हुई है, ठीक है, तो सभी के अंदर जो डिफॉर्मेशन होगा आपको अलग अलग निकालना और सभी को ऐड कर देना है, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे P one L one out of A one E one plus P two P L two out of A two E, ठीक है, ऐसे करके P L three out of A three, मतलब तीनों में निकालना है आपको, पहले वाले में डिफॉर्मेशन निकालना है, दूसरे वाले में, तीसरे वाले में, तीनों को ऐड कर देना। ये आपका क्या होता है, deflection at of stepped bar. अब इसमें कंफ्यूजन ये हो जाता है कि सर जैसे मान लो यहाँ पास पी ही लोडिंग लगी हुई है, तो पी लोडिंग में देख लीजिए तीनों में, इसमें तो क्या सिंगल एक ही लोड है, तो आप ऐसे करके निकाल सकते हो। सिंपली आप क्या कर लीजिए, इसको ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन इससे इतना ही बनेगा और इससे डिफरेंट नहीं आता कभी कभी, ठीक है। इसके बाद क्या है, deflection of circular tapering bar. एक तीसरे प्रकार का जो फार्मूला डायरेक्टली पूछा जाता है, जैसे कोई सर्कुलर टैपिंग बार है, टैपिंग बार का मतलब ये कि इसका एक डायमीटर तो डी टू है और एक डी वन है, और वहाँ डी टू जो है तो ग्रेटर देन है डी वन से, मतलब दोनों अनइक्वल डायमीटर है, इक्वल नहीं है। उस केस में कितना होगा, तो सिंपल याद रखना अपना पी एल क्या होता है जो डिफ्लेक्शन निकालने का, पी एल अपान ए ई होता है ना, ये फार्मूला पढ़ा है हम लोगों ने। लेकिन अब देखिए इसमें एरिया तो कांस्टेंट नहीं है भाई, डी वन डायमीटर अलग अलग है, तो कैसे करेंगे अपन, ए को अलग अलग लिख लेंगे, तो डी क्या लिख लेंगे, P L out of area क्या होता है, डायमीटर अगर सर्कुलर है तो पाई बाई फोर इंटू का डी स्क्वायर होता है ना, तो डी इसमें अलग अलग है तो दोनों का एवरेज दे देंगे, D one into D two का होल स्क्वायर, तो D one square into D two square, ठीक है, D one sorry sorry square नहीं, D one into D two कर देंगे, इसका क्या कर देंगे, दोनों का एवरेज ले लेंगे, डी वन इंटू का डी टू, ठीक है, डी वन इंटू का डी टू और इंटू का ई क्या है, ई तो है ही आपका, तो ये इसका टोटल हो जाएगा। फोर को ऊपर भेज देंगे, फोर पी, ठीक है, four P L out of pi D one D two into का ई, ये आपका क्या होता है टोटल, ये आपका टोटल होता है डिफॉर्मेशन, ठीक है, अंडर टेम्परिंग बार, ठीक है, अंडर सर्कुलर सेक्शन में जो टेम्परिंग बार होता है उसका आपको इस तरीके से निकालना है। तो ये भी आप इसको भी याद रख लो, थोड़ा इसलिए बताया इस तरीके से करके क्योंकि लिंक कर पाओ और याद रख पाओ, ठीक है। कुछ ज़्यादा चेंज नहीं होता इसके अंदर भी, बस एरिया को अपन इस तरीके से एवरेज ले लेते हैं, दैट्स इट, बाकी कुछ सॉल्व कर देते हैं, आ जाता है। तो ये वाला भी याद रख लेना फार्मूला। चौथा याद रखना, अगर रेक्टेंगुलर टैपरिंग बार है तो रेक्टेंगुलर केस में क्या होता है, ये सिंपल डायरेक्ट फार्मूला, ये नॉट मच इंपॉर्टेंट, तो याद रख लो तो ठीक है, बट उतना इंपॉर्टेंट नहीं आया नहीं कभी। तो P L log E B two out of B one, E T T T इसकी थिकनेस और B two minus B one, तो अगर डायरेक्टली याद रख सकते हो तो बहुत बढ़िया बात है, ना भी याद रखो तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद आता है डिफ्लेक्शन ऑफ कंपोजिट बार, दो कंपोजिट बार दी हुई है, इसके अंदर डिफ्लेक्शन कैसे निकालेंगे, तो वही सेम है, दोनों के अंदर P one P L out of A one E one plus P L out of A two E two, ठीक है, ये इस तरीके से होता है डिफॉर्मेशन इसके अंदर, ठीक है। फाइनल डिफॉर्मेशन है जिसमें जो पहला वाला बार है उसका एरिया ए वन है और उसका modulus of plasticity A two है, और जो दूसरा वाला बार है, ठीक है, मतलब दो बारों को बेसिकली अपन ने बिल्डिंग करके जोड़ दिया है, ठीक है। तो दोनों के अंदर अगर एक साथ डिफॉर्मेशन देखें तो कितना आएगा, तो पहले वाले बार का डिफॉर्मेशन अगर उसका एरिया ए वन है और ई वन है, ठीक है, तथा दूसरे वाले बार का इस तरीके से निकाल लेंगे। ये फार्मूला भी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लेना है, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं, ये दो फार्मूले बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक सेल्फ वेट के कारण, ठीक है, जैसे ये दिया हुआ ना, एक सेल्फ वेट के कारण आपका एक प्रिज्मेटिक बार है तो उसके अंदर डिफॉर्मेशन तो gamma L square out of two E या W L out of two A E, दोनों फार्मूले सेम है, उसको कन्वर्ट किया है बाकी, ठीक है।
तो <clears throat> अगर पूछ ले गामा बराबर क्या होता है, डब्ल्यू आउट ऑफ ए ही होता है आपका गामा बराबर, ठीक है, गामा बराबर डब्ल्यू आउट ऑफ ए ही होता है, ठीक है। तो इसको अपन ने कन्वर्ट करिए तो क्या हो गया आपका गामा एल स्क्वायर, ठीक है, gamma L square out of two E, ठीक है, gamma L square out of two E, okay, gamma L square out of two E. तो ये वाला भी आपको याद रखना है, ठीक है, ये ये डायरेक्टली दोनों फार्मूले याद रख लो, बस हो गया, ठीक है। ये दोनों फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट है ये दोनों फार्मूले। इसके बाद अगर पूछ ले कि कोनिकल बार के अंदर सेल्फ वेट कारण कितना डिफ्लेक्शन, कोई कोनिकल बार है जैसे दिया हुआ है, कोनिकल बार का कैसा होगा, तो ये होता है one third of one third of prismatic bar, ठीक है, प्रिज्मेटिक बार का एक बट तीन, तो ये कितना है gamma L square out of two E है, एक बट तीन, तीन का और गुणा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा gamma L square out of six E, ठीक है, gamma L square out of six E. तो दोनों फार्मूले बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली याद रखनी है आपको, ठीक है, बिल्कुल इनके साथ कोताही नहीं बरतनी है, ठीक है। तो ये था जो जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, इसमें दो पॉइंट और ज्यादा इंपॉर्टेंट थोड़ा सा मैं लिखवाना चाहूंगा, इसको आप लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट करके नोट कर लीजिएगा, जहां से क्वेश्चन बन जाते हैं। जैसा एक पॉइंट यहाँ पे लिखवा देता हूँ, चलो वीआईपी पॉइंट है, कुछ कुछ वीआईपी पॉइंट्स है जो इंपॉर्टेंट है, इनको लिख लीजिए, ठीक है। क्या है वीआईपी पॉइंट, वीआईपी, ये पहला पॉइंट है आपका इसके अंदर। अगर क्वेश्चन पूछे नंबर ऑफ इलास्टिक कांस्टेंट, ठीक है, to define homogeneous and isotropic, कैसा पूछता है, number of elastic constant to define homogeneous and isotropic, number of elastic constant to define homogeneous and isotropic, तो ये कितना होता है दो। अगर नंबर ऑफ कांस्टेंट पूछे होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक मटेरियल को डिफाइन करने के लिए तो दो होते हैं। अगर यही चीज पूछे number of elastic constant to define orthotropic material, किसके लिए पूछे, ये सेम चीज है लेकिन अब मटेरियल कौन सा यहाँ पे ऑर्थोट्रॉपिक मटेरियल है, तो उस केस में ऑर्थोट्रॉपिक मटेरियल के लिए जो नंबर ऑफ इलास्टिक कांस्टेंट लेते हैं वो होता है आपका नौ। एग्जाम्पल ऑर्थोट्रॉपिक का क्या है, वुड है। और अगर पूछे number of elastic constant required to define anisotropic material, सब कुछ सेम है कहानी, आ गया मटेरियल यहाँ पे एनिसोट्रॉपिक, क्या आ गया एनिसोट्रॉपिक, तो ये होता है आपका इक्कीस। क्या होता है आपका इक्कीस। तो तीनों वैल्यू इंपॉर्टेंट है, दो, नौ और इक्कीस। दो होता है होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक के लिए, आर्थोट्रॉपिक के लिए नौ और एनिसोट्रॉपिक के लिए इक्कीस, ठीक है। ये तीनों चीजें इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है। बाकी जो फार्मूले मैंने बताए, ठीक है, इनको याद रख लीजिएगा, ओके। बाकी इसके अंदर बस इतना ही इंपॉर्टेंट चीजें थी और तो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बस पहले चैप्टर जितना पढ़ा दिए इतने में सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, बस ये कितना आप लोग याद रख करके इसके पीवाईक्यू सारे कर लीजिएगा। बाकी जो चैप्टर है बाकी उनको सेम चीज से पढ़ लीजिए जैसा कि एप्लीकेशन के अंदर पढ़ाया गया है, बाकी समझना जरूरी है उतना, ठीक है। तो बस इतना ही। इसके अंदर तीन चार चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बार मैं इसको रिकॉल भी कर देता हूँ आपको। तीन चार चीज़ जो पूरे लेक्चर के अंदर आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है, मैं यहाँ पे हाईलाइट करके दिखा देता हूँ वो चीज़ें, ठीक है। आ, हाँ, सबसे पहली चीज़ क्या है, ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको नहीं भूलना है। ये तीनों चीज़ बहुत बेहद इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये जो फार्मूले तीन चार यहाँ पे लिखाए हुए हैं, एक ये है, एक ये फार्मूले है, ठीक है, एक ही फार्मूले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद ये वाला फार्मूला बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये वाला फार्मूला, इसको भी आपको नहीं भूलना है। इसके बाद और क्या बेहद इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, ये पी एल अपान ए तो ठीक है, इसे एक याद रख लोगे सारे याद हो जाएंगे। फिर ये जो सबसे ज़्यादा रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हो, बेहद बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिलेशनशिप, ठीक है, रिलेशनशिप तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको सभी याद रख लेने हैं आपको। इसके एप्लीकेशन रिलेशन क्वेश्चन आप देखेंगे, पॉइजन रेशियो इंपॉर्टेंट, इसको याद करना है, ठीक है। हाँ, बाकी ये जो इलास्टिक कांस्टेंट दिए हैं और इनको भी याद रख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। हुक्स लॉ, ये आइसोट्रॉपिक मटेरियल किसे कहते हैं, एनिसोट्रॉपिक, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जितना पढ़ाया इंपॉर्टेंट तो पढ़ाया यार मैराथन पे, वैसे तो मुझे सभी इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, पर हाँ कुछ चीज़ें थ्योरेटिकल बेस्ड भी हैं। तो तीन चार चीज़ें मैंने बताई, जैसे आपका इलास्टिक कांस्टेंट क्या होते हैं, उनके बीच रिलेशन क्या होता है, पॉइजन रेशियो, उसकी वैल्यू, इलास्टिक कांस्टेंट और कुछ फार्मूले, बस यही चार पांच चीज़ें याद रख लो इनको अच्छे तरीके से, ठीक है। उनको रिवाइज कर लीजिए, पीडीएफ मिल जाएगी, पढ़िए अच्छे तरीके से। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। बाकी सोम आपका कंप्लीट, आगे कल आरसीसी की मैराथन लेके आएंगे, बाकी वही सब्जेक्ट वही लेक्चर आपके ऐड कर दिए जाएंगे, ठीक है। Thank you so much, have a nice day.